Hello and good morning everyone, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा प्लेटफॉर्म study iq ias में। मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और मन लगाकर पढ़ाई भी कर रहे होंगे। Good morning, good morning everyone. और आज हम दिसंबर महीने के करंट अफेयर करने वाले हैं, तो जल्दी से शुरू करते हैं, आपका टाइम ना वेस्ट करते हुए कि आप कम समय में एक घंटे के अंदर में इसको हम जल्दी से रैप अप करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो आप सभी जानते हैं कि जून से लेके हमने शुरू किया है, दिसंबर पे आ गए, इसके बाद में फिर से तीन महीने चार महीने का रह जाएगा आपका, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, वो भी अगले दो या तीन दिन के अंदर में कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो आप अगर प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है। इसकी क्लासेस तेरह मई से शुरू हो चुकी है, यानी कि कल सुबह आठ बजे से शुरू हो चुकी है। कल सिर्फ ओरिएंटेशन की क्लास हुई है। आप इसको अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। कौन सा कोड यूज़ करके? P R T live code use करके। चलें, इसकी पीडीएफ आपको प्रशांत तिवारी नाम के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। इंस्टाग्राम, ट्विटर, टेलीग्राम पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले एशियन जायंट टॉर्टोइज। अब आप सभी को पता है कि कई बार क्वेश्चन आते हैं आईयूसीएन स्टेटस से रिलेटेड, कई बार क्वेश्चन आते हैं कि कौन से एरिया में ये मिलते हैं। ठीक है, तो ऐसे कई सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते रहते हैं। तो एक है एशियन जायंट टॉर्टोइज, तो इसको क्या बोल, लार्जेस्ट टॉर्टोइज माना जाता है एशिया के अंदर में। अगर आप मेनलैंड एशिया के अंदर में देखेंगे, ये आपके बांग्लादेश में मिलेंगे, इंडिया में मिलेंगे, इंडोनेशिया, मलेशिया में भी मिलेंगे। और इसको मैं इसलिए करा रहा हूं क्योंकि इनका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। क्या है? Critically endangered. अब इनकी संख्या को बढ़ाने के लिए एक इतांकी नेशनल पार्क है। क्या है? इतांकी नेशनल पार्क। ये कहां पर है? इतांकी नेशनल पार्क नागालैंड के अंदर। तो आप सभी जानते हैं कि अब मान के चलिए जिसकी संख्या बहुत कम है, यानी कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, तो उनको क्या है, वाइल्ड की जगह पर एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में उनका जन्म भी कराया जाता है, उनको पाला जाता है। क्या है, कैप्टिव ब्रीडिंग की जाती है, जिससे क्या है उनकी संख्या बढ़ सके। फिर उसके बाद में क्या है उसको छोड़ दिया जाता है खुले के अंदर में। तो याद रखिएगा इतांकी नेशनल पार्क के अंदर में अभी क्या है, दस कैप्टिव ब्रेड जुवेनाइल टॉर्टोइज को छोड़ा गया है। तो आपसे कई प्रकार के ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इंतांकी नेशनल पार्क कहां पर है? अब आपने मेरे को जहां तक पता है ये न्यूज में नहीं सुना होगा। तो ये क्या है, नागालैंड के अंदर में है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट वैसे भी न्यूज के अंदर में है। दूसरा ये क्या है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड। क्या है? क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। नेक्स्ट है ड्यूगोंग। अब आप सभी जानते हैं इसको सी काउ के रूप में भी जाना जाता है, और ज्यादातर ये क्या है, जो ग्रास होती हैं उनके ऊपर में क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं। किसके ऊपर में? ग्रास के ऊपर में। तो याद रखिएगा ओनली हर्बीवोरस मरीन मैमल है। पहला पॉइंट तो याद रखिएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में से एक पॉइंट यहां से आ चुका है ऑलरेडी।
ओनली हर्बीवोर्स मरीन मैमल है, प्लीज याद रखिएगा। और अगर इनको देखा जाए, इनका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, वल्नरेबल है, तो मतलब नोट करके रखिएगा। और ये आपको भारत के अंदर में कहाँ देखने को मिलेंगे, आपने देखा होगा जो हमारा पाक बे है। अब पाक बे भी न्यूज़ के अंदर में आता है, जब आप भारत और श्रीलंका के बीच में ये देखते हैं, ये पाक बे है। आपने इसके बारे में सुना होगा कि राम सेतु के समय पर भी जब मूवी आई थी तब भी जिक्र हुआ था। तो वहां पर क्या है, तमिलनाडु ने अनाउंस किया है पहला कंजर्वेशन रिजर्व इसके लिए, ड्यूगोंग के लिए, कहां पर, पाक बे में। तो ये भी चीज याद रखिएगा। तो पाक बे में पहला क्या किया गया है, अनाउंस किया गया है कंजर्वेशन रिजर्व, ठीक है। इनको नुकसान किस चीज का है, सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि जो फिशिंग होती है, नेट होता है, इवन पता है इनका जो मीट होता है उसके लिए भी क्या किया जाता है, इनको हंट किया जाता है। इवन इनके जो, इनसे जो ऑयल निकाला जाता है, ये भी एक चीज समझने की कोशिश करिएगा, ऑयल, ठीक है, उसको भी क्या किया जाता है, यूज किया जाता है, इसलिए भी इनको क्या किया जाता है, हंट किया जाता है। तो ये सबसे बड़े क्या है इसके लिए थ्रेट है। तो आईयूसीएन स्टेटस अगर आ जाए कि भाई साहब सबसे खत्म होने की कगार पर हैं, तो ये याद रखिए क्रिटिकली इंडेंजर्ड नहीं है, ये क्या है आपके वल्नरेबल है। क्या है, वल्नरेबल है, ठीक है, तो प्लीज याद रखिएगा। नेक्स्ट है रॉयबॉस टी। ये क्या है, tea, rooibos tea, R O O I B O S T. अब याद रखिएगा ये आपको सिर्फ कहां मिलेगा, साउथ अफ्रीका में मिलेगा। ये न्यूज में था। वहां पर दोस्तों एक सेडरबर्ग नाम की रेंज है। तो आपसे अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि सेडरबर्ग नाम का जो हिल या माउंटेन रेंज कहां पर है, तो पहली बात तो जियोग्राफिकल लोकेशन साउथ अफ्रीका में है। और ये जो रॉयबॉस टी है ये सिर्फ कहां पर आपको साउथ अफ्रीका में ही मिलेगा, ठीक है। नेचुरल हर्ब है और कहां पर, सेडरबर्ग माउंटेन्स पर ही आपको मिलेगा। प्लीज इसकी लोकेशन याद रखिएगा। इसका जो टेस्ट होता है वो स्वीट होता है, काफी अच्छा होता है, कैफीन फ्री है और इसको यूज किया जाता है। और वहां पर क्या है, कम्युनिटी सैन और खोई कम्युनिटीज फर्स्ट हैं जिन्होंने क्या किया, इसके हेल्थ बेनिफिट को जाना। तो मेरा मेन मतलब मकसद है कि आपको ये पता होना चाहिए कि रूबॉइज टी कहां पर है, प्लस में आपका सेडरबर्ग माउंटेन्स कहां पर है, ठीक है, तो याद रखिएगा, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। नेक्स्ट है कौंदिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। क्या है, कौंदिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये कहां पर है, आंध्र प्रदेश में है। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये एकमात्र सेंचुरी है कहां पर, आंध्र प्रदेश में, जिसके अंदर में क्या है, एशियन एलिफेंट है। मैं आपको पढ़ा पढ़ा कर थक गया हूं, बार बार पढ़ा रहा हूं कि क्या नाम है, अफ्रीका वाला सावाना एलिफेंट, वहां पर क्या है फॉरेस्ट एलिफेंट, प्लस में एशियन एलिफेंट, एशियन एलिफेंट के अंदर में कहां कहां एलिफेंट मिलते हैं, एशियन एलिफेंट के अंदर में सबसे बड़ी संख्या भारत के अंदर में कौन से स्टेट के अंदर में, ये सब चीजें मैं बार बार आपको पढ़ा रहा हूं हर सेशन के अंदर में। तो एशियन एलिफेंट्स के कंजर्वेशन के लिए, यानी कि एशियन एलिफेंट की जो पॉपुलेशन है आंध्र प्रदेश में, कौन से कंजर्वेशन के अंदर में, कौन सी सेंचुरी के अंदर में सबसे ज्यादा है या एकमात्र कहां पर है, तो Kaundinya wild life sanctuary, please याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कौंडिन्या एंड कैगल ये क्या है, ट्रिब्यूटरी है किस नदी के, पलार नदी की। देखिए समझते जाइए कि कौंडिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी किसका पार्ट रहा है, प्रोजेक्ट एलिफेंट का ही पार्ट रहा है। अब आप सभी जानते हैं कि जो एलिफेंट है वो न्यूज में कितना ज्यादा बना हुआ है, आप इससे ज्यादा अंदाजा क्या लगाएंगे। एलिफेंट लगातार हम बार बार पढ़ते रहते हैं एलिफेंट के बारे में, प्रोजेक्ट एलिफेंट के बारे में पढ़ते रहते हैं। इस बार तो ऑस्कर भी मिला, सारी चीजें न्यूज के अंदर में बनी हुई आप सभी जानते हैं। तो मेरा कहना है कि एक बार कर लीजिएगा और एलिफेंट के बारे में तो जरूर प्रिपेयर कर लीजिएगा कि जो मैंने पिछली स्लाइड में कराया भी था उसकी पीडीएफ भी शेयर कर दी है सारी की सारी। नेक्स्ट है आसोला भट्टी सेंचुरी, ये कहां पर है, आपको दिल्ली में मिलेगी। कहां पर, दिल्ली के अंदर। तो लोकेशन याद रखिएगा कहां पर है, सदर्न दिल्ली रेंज के अंदर में आपको मिलेगा अरावली हिल। अब अरावली हिल अगर वैसे भी देखा जाए तो न्यूज में बना हुआ है, ये मेंस में क्वेश्चन आ सकता है इससे। क्या दिक्कत है, अरावली हिल्स में अगर आप हरियाणा की तरफ भी जाएंगे और दिल्ली की तरफ से जाना शुरू करेंगे तो यहां पर क्या है, माइनिंग हो रही है बहुत ज्यादा। क्या हो रही है, माइनिंग हो रही है, और इस कारण से भी क्या है, न्यूज में बना हुआ है। और याद करिए जब यूएनसीसीडी की मीटिंग हुई थी कि कैसे डेजर्टिफिकेशन को रोका जाए, तो उसमें कहा गया था कि भारत के अंदर में जो ये अरावली रेंजेस हैं ये क्या काम कर रही हैं, डेजर्ट को इधर की तरफ मूव करने से रोक रही हैं। तो अगर इन अरावली हिल्स के ऊपर में इंपैक्ट पड़ेगा तो यानी कि मानसून के ऊपर में भी इंपैक्ट पड़ेगा, साथ में ही जो डेजर्ट है, जो सॉइल है, उसके ऊपर में भी क्या पड़ेगा, इंपैक्ट पड़ेगा। ठीक है, तो याद रखिएगा, बहुत मतलब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूं। हिमाचल प्रदेश की न्यूज के समय पर हत्ती ट्राइब बहुत ज्यादा न्यूज में थी, न्यूज में थी। तो शेड्यूल ट्राइब से रिलेटेड <coughs> ये न्यूज में था कि भाई शेड्यूल ट्राइब में इनको इंक्लूड करना चाहिए। तो हत्ती कम्युनिटी ये एसटी कैटेगरी में है, कहां पर, उत्तराखंड के अंदर में है। और मांग करी जा रही थी क्या कि आपके हिमाचल के एरिया में भी इनको क्या दिया जाए, वहां पर शेड्यूल ट्राइब के अंदर में ऐड किया जाए। ठीक है, तो हत्ती कहां पर मिलेंगे आपको, हिमाचल और उत्तराखंड के अंदर में जो बॉर्डर वाला एरिया है वहां पर आपको मिलेंगे। ठीक है, क्लियर है, तो प्लीज याद रखिएगा। और ये अपनी क्या है, खुम्बली नाम की एक ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं, ट्रेडिशनल काउंसिल को फॉलो करते हैं। इवन पंचायत सिस्टम एस्टेब्लिश हो गया है उसके बाद भी अभी भी क्या खुम्बली नाम का एक ट्रेडिशनल काउंसिल को क्या करते हैं, अभी भी परफॉर्म करते हैं, अभी भी उसको फॉलो करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है बेत्ता कुरुबा ट्राइब।
बेता कुरुबा ट्राइब ये कहां पर रहते हैं? आपके कर्नाटका में। कल ही कर्नाटका के रिजल्ट आए हैं और कर्नाटका वैसे भी पॉलिटिक्स के कारण पिछले दो महीने से लगातार न्यूज में है, ठीक है। तो प्लीज प्रिपेयर करके जाइए। देखिए मेरा मेरा मेन काम यह है कि मैं आपको कोई अगर टॉपिक है तो वो क्यों इंपॉर्टेंट है और क्यों इंपॉर्टेंट हो सकता है, ये चीज बताने का। तो कर्नाटका इलेक्शन के अंदर में है और आप जानते हैं कि यहां से क्वेश्चन आने के बहुत ज्यादा चांस है, हाई प्रोबेबिलिटी, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये क्या है, ये ट्राइब आपको कहां मिलेगी? आपके नीलगिरी की कुछ इंडिजिनस जो ट्राइब हैं उनमें से बिलोंग करते हैं, ठीक है। आपको वैसे अगर देखा जाए कौन कौन से स्टेट, कर्नाटका ही मिलेंगे, तमिलनाडु में भी, आपको आंध्र प्रदेश में भी और तेलंगाना में भी मिलेंगे, ठीक है। और ये अपने पूर्वज किसको मानते हैं? पल्लवाज को अपने पूर्वज मानते हैं, ठीक है। तो अभी क्यों न्यूज के अंदर में आया? क्योंकि ये जो कुरुबा के जो लोग हैं, हंटिंग, गैदरिंग, ये सारी की सारी चीजें करते थे। ये कौन सी भाषा यूज करते हैं? बेत्ता कुरुम्बा लैंग्वेज को करते हैं, जो क्या है द्रविडियन लैंग्वेज से बिल्कुल आसपास में मिलती है, तमिल के आसपास में, ठीक है। अभी रिसेंटली लोकसभा ने एक बिल पास किया है जहां पर बेत्ता कुरुबा कम्युनिटी को क्या किया है, कुदू कुरुबा के साथ में शेड्यूल ट्राइब के अंदर में ऐड किया गया है कर्नाटक के अंदर में। तो आप सभी जानते हैं मैच द फॉलोइंग करके क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि जब ये बिल आया था तब कई सारे ट्राइब्स को क्या दिया था, ये दर्जा दिया गया था। तो आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कई सारे ट्राइब्स को लेकर, ठीक है, मैच द फॉलोइंग करके, तो याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है मलम पद, हाँ क्या है, मलम पदनद्राम ट्राइब। अब आपसे पूछ लें, अगर आप सोचिए कि आप मतलब आप सोचेंगे कि कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो ये कहाँ पे, केरला से बिलोंग करते हैं, जिसको मैं वैसे अगर शॉर्ट में याद करना चाहूँ तो मैं मलम याद करता हूँ, तो कहाँ पर, केरला से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये क्या है, शेड्यूल्ड ट्राइब है केरला के अंदर में। तो आप, मैं फिर वही कह रहा हूँ, न्यूज़ में है तो नोट करते रहिएगा। अब आप सभी जानते हैं कि लायन, आपने चीता के ऊपर में तो काम कर लिया, आपने एलिफेंट के ऊपर में काम कर लिया, आपने टाइगर की संख्या को क्या है बढ़ा दिया। एलिफेंट से दोस्त वो याद रखिएगा रिहैब, मैं क्या कह के थक रहा हूं कि केवीआईसी को नोट कर लीजिएगा। और रिहैब किससे रिलेटेड है, किसी के रिहैबिटेशन से रिलेटेड नहीं है, वो ह्यूमन और एलिफेंट के कॉन्फ्लिक्ट को कम करने के लिए। तो अभी ये क्या किया गया, एक डॉक्यूमेंट लॉन्च किया गया है कि विजन फॉर अमृतकाल, यानी कि जब हम सौ साल के आज़ादी को मना रहे होंगे, सौ साल मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में दो हज़ार सैंतालीस में हमें सौ साल हो चुके होंगे, तब हम क्या देखते हैं। तो हमने कहा है कि हम क्या करेंगे, विजन फॉर अमृतकाल लायन एट 47, ऐसा करके हमने टारगेट लिया कि कैसे हम लायन की जनसंख्या को बढ़ाएंगे, कैसे हम उसके रेंजेस को बढ़ाएंगे, ये सारी की सारी चीज़ें करेंगे, ठीक है। तो गिर सेंचुरी आप सभी जानते हैं, जो क्या है आपका गुजरात के अंदर में, वो वहां पर ही एकमात्र ऐसी जगह है पर जहां पर एशियाटिक लायंस आपको मिलते हैं, ठीक है, एशियाटिक लायंस आपको मिलते हैं। अब एक और आप सभी को पता होना चाहिए, मालधारी ट्राइब।
मालधारी ट्राइब प्लस में बन्नी ग्रासलैंड। अब देखिए मैं कनेक्शन मैं अपनी तरफ से बिठाए दे रहा हूं, आप सबको आए चाहे ना आए। तो ये गिर जो सेंचुरी है, जो लैंडस्केप है, वहां पर मालधारी ट्राइब्स भी रहती हैं। तो कहा गया क्यों ना इनको यहां से हटा दिया जाए। तो अभी ये डिसीजन लिया गया कि नहीं, और इवन कोर्ट ने भी ऑर्डर दिया था। और बन्नी ग्रासलैंड वहां पर भी क्या है, आप सभी जानते हैं कि मालधारी ट्राइब रहती है, ठीक है। तो उनके ऊपर में भी ये चीज आई थी उस समय पर भी न्यूज के अंदर में, तो याद रखिएगा सारी की सारी चीजें। साइक्लोन मंदौस, अभी जैसे मोचा साइक्लोन कहां पर, बे ऑफ बंगाल, ठीक है। और उसका नाम किसने दिया है, किसने दिया है, कौन से देश ने नाम दिया है, यमन ने, ठीक है। तो साइक्लोन मंदौस ये आंध्र प्रदेश में आया, और ये नाम किसने सजेस्ट किया, देखिए ये क्वेश्चन आते हैं कि कौन सा नेम किसने सजेस्ट किया है, तो याद रखिएगा यूएई ने ये नेम सजेस्ट किया था। क्या है, यूएई ने ये नेम सजेस्ट किया था। नेक्स्ट है animal welfare board of India. बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, प्लीज याद रखिएगा इसका जो हेडक्वार्टर वो शिफ्ट कर दिया गया और अब गुरुग्राम में आ गया है। कहां पर, गुरुग्राम के अंदर में आ गया है। तो ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, क्या है, स्टैट्यूटरी बॉडी है। Animal welfare board of India एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, जिसको किसके अंडर बनाया गया है, prevention to cruelty to animals, जिसको हम पीसीए भी बोलते हैं। पीसीए 1960 क्यों न्यूज में था, आपके कामला के कारण में भी, जलीकट्टू के कारण में भी, आपके डॉग्स वाला जो इशू था उसके कारण में भी, आप सभी को मैंने ऑलरेडी कितनी बार पढ़ाया। तो एक स्टैट्यूटरी बॉडी, अब आपको कह देंगे ये किसके अंदर, क्योंकि एनिमल वेलफेयर है तो कह देंगे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत में इसको स्टैब्लिश किया गया है। तो आप इतना अंदाजा लगाइए, यहां पर बात की जा रही है किसकी, एनिमल के वेलफेयर की बात की जा रही है, यानी कि एनिमल्स के साथ में कोई क्रुएलिटी ना हो, ठीक है। तो याद रखिएगा इस ये अपेक्स बॉडी है जिसका मेन काम क्या है कि एनिमल्स को मिसट्रीट नहीं किया जाए किसी भी तरीके से, उनके अगेंस्ट में कोई क्रुएलिटी ना की जाए, ठीक है। और याद रखिएगा, और इसने बहुत सारी चीजें करी हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है आपका, बल्लभगढ़ फरीदाबाद में, ठीक है। कहां से आया, चेन्नई से आया, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर अट्ठाईस मेंबर होते हैं और तीन साल का इसका पीरियड। अच्छा एक और चीज क्वेश्चन एक आपसे पूछता हूं, इसके चेयरपर्सन कौन होते हैं, इसके चेयरपर्सन कौन होते हैं, ये होमवर्क है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो बोर्ड की जो ज्यूरिसडिक्शन थी पहले पता है किसके पास थी, ministry of food and agriculture के पास थी। बाद में इसको किसके पास में ट्रांसफर कर दिया, ministry of environment and forest के पास में कर दिया गया, ठीक है, ये भी चीज याद रखिएगा। नेक्स्ट है वर्ल्ड सॉइल डे। अब मेरे दोस्त आप सभी जानते हैं, ये आपको वैसे बता दूं कि 5 दिसंबर 2014 को, 2014 को ये अनाउंस किया गया कि हम क्या है सॉइल डे के रूप में मनाएंगे, किसको, फिफ्थ दिसंबर को, ठीक है।
तो याद रखिएगा सारी की सारी चीजें। तो सॉइल डे हम मनाते हैं और ये किसके द्वारा, international union of soil sciences के द्वारा मनाया जाता है, कई बार मनाया जाता है, ठीक है। अब एक चीज याद रखिएगा कि सॉइल बहुत इंपॉर्टेंट है। सॉइल नहीं होगी, अगर मिट्टी नहीं होगी तो आप फूड कहां उगाओगे। तो इसीलिए हम जब बार बार बात करते हैं किसकी, सॉइल फर्टिलिटी की बात करते हैं, तो वो डायरेक्टली लिंक्ड है किससे, आपके फूड सिक्योरिटी से रिलेटेड है। जब हम बात करते हैं, आप सभी को ध्यान होगा, मैं कई बार आपसे बात करता हूं कि डेजर्टिफिकेशन होने से रोकना है, सॉइल की क्वालिटी को डिग्रेड होने से रोकना है। इवन सॉइल की क्वालिटी को डिग्रेड होने से रोकने के लिए हम एक और चीज क्या करते हैं, हम एक और चीज करते हैं कि फर्टिलाइजर, केमिकल, इनका कैसे कम यूज किया जाए। इवन सॉइल की फर्टिलिटी को बचाए रखने के लिए हमने क्या कहा है कि भाई साहब क्रॉपिंग जो होनी चाहिए वो इस पैटर्न में होनी चाहिए जिससे क्या है, सॉइल की फर्टिलिटी को क्या है, नुकसान ना पहुंचे। यानी कि सॉइल आपको सोचिए कितना इंपॉर्टेंट है। ये कहा जाता है अगर सॉइल की क्वालिटी क्या होने लग जाए, डिग्रेड होने लग जाए, क्या डिग्रेड होने लग जाए, तो आप खुद सोचिएगा फूड सिक्योरिटी का कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। और इसका अगर आप देखें इंडिया के ऊपर में कितना बुरा असर पड़ सकता है अगर भारत के अंदर में क्या है, फर्टिलिटी क्या होने लग जाए, गड़बड़ होने लग जाए। भारत के अंदर में अगर सॉइल की फर्टिलिटी खराब होने लग जाए, तो सॉइल डे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है convention to the United Nation convention on biological diversity. अब मेरे दोस्त, आप सभी को कई बार पढ़ाया मैंने कि रियो समिट से बहुत सारी चीजें निकली थी। एक डेजर्टिफिकेशन से निकला, एक क्लाइमेट चेंज से निकला, एक कन्वेंशन निकला बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी से रिलेटेड, कि जो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है उसको प्रिजर्व किया जाए, उसको रोका जाए। ऐसा ना हो कि आप इतना एक्सेसिव यूज करें, इतना एक्सेसिव यूज करें कि जो बायोलॉजिकल, जो हमारे यहां पर डाइवर्सिटी है वो ही खत्म हो जाए। तो उसके लिए भी क्या किया जाता है कि कैसे शेयर्ड वे में हम उसको यूज करें, कैसे जो इंफॉर्मेशन हमें मिलती है उसको कैसे शेयर करें, कैसे हम क्या नाम है और ज़्यादा रिसर्च करें कि कैसे बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को बचाया जा सकता है। डाइवर्सिटी का मतलब कि एक ही जगह पर कितने प्रकार के ऑर्गेनिजम्स रह सकते हैं, चाहे वो जीव जंतु हों, चाहे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हों, चाहे पौधे हों, सब कुछ, ठीक है, समझ रहे हैं। तो फिफ्टींथ कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, इसकी जो मीटिंग थी ये कहां पर हुई, आपके मॉन्ट्रियल में। अब आप सभी ने बार बार सुना होगा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, तो मॉन्ट्रियल नाम की एक जगह है, कहां पर, कनाडा के अंदर में, ठीक है। तो ये किसके द्वारा चेयर की गई, चाइना के द्वारा, एंड होस्ट किसके द्वारा किया गया, कनाडा के द्वारा, ठीक है। तो याद रखिए क्योंकि कॉप 27 भी जिक्र में था, जो आपका यूएनसीसीडी से, यूएनएफसीसी से, यूएनसीसीसी से रिलेटेड है, ठीक है।
ठीक है, फ्रेमवर्क से रिलेटेड, और आपका यूएनसीसीडी जो मैं कहना चाह रहा हूँ बार बार, कौन सा वो कन्वेंशन उससे रिलेटेड है आपका डेजर्टिफिकेशन से, ओनली लीगली बाइंडिंग, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो ये दो फेजेस में हुआ। पहला फेज कहाँ पर हुआ? क्यूमिंग के अंदर में, वर्चुअली हुआ था चाइना के अंदर में। दूसरा आपका कहाँ पर हुआ? मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर में, तो याद रखिएगा। तो इसके अंदर बहुत सारी चीजें की गई, ठीक है। एक और चीज याद रखिएगा, एक ही टारगेट अगर आपसे आ जाए या फिर ऐची टारगेट्स, पता है किससे रिलेटेड है? बायोडाइवर्सिटी से ही रिलेटेड है। 2020 के अंदर में क्या हो चुके हैं? एक्सपायर हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं। तो नए टारगेट लाना, नए टारगेट्स को अडॉप्ट करना, तो इसके लिए क्या है, Kunming Montreal global biodiversity framework adopt किया गया इसीलिए, ठीक है। तो प्लीज नोट करते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क भी बहुत ज़्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Next, carbon border adjustment mechanism, ये अभी मैंने आपको हिंदू न्यूज़पेपर में उसी दिन पढ़ाया था। क्या है इस चीज को ऐसे समझिए, यूरोपियन यूनियन ये कहता है, क्या कहता है कि यार हमने अपने, क्योंकि देखिए ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग से कारण में क्या हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, और इसको रोकने के लिए क्या किया जा रहा है, ग्लोबल वार्मिंग को रोकना है। और ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए क्या करना है, आपको ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को रोकना है। और सबसे ज्यादा क्या करते हैं हम, कार्बन के एमिशन को रोकने की बात करते हैं। तो कई सारे नेशन ने क्या किया है, अपने देश के अंदर में कार्बन के एमिशन को रोकने के लिए क्या लगाई है, उस पर लिमिट लगाई है कि भाई इससे ज्यादा कार्बन का एमिशन नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन हो क्या रहा है कि मान के चलिए मैं यूरोप में मैंने ये एक लॉ ले आया कि मैंने कहा भाई कार्बन का एमिशन नहीं होगा। अब मेरी वहां पर क्या है, कंपनी है, क्या है, मेरी कंपनी है। मैंने कहा यार यहां से अपना प्रोजेक्ट निकालो और किसी आइलैंड नेशन में चलते हैं। क्या करते हैं, किसी आइलैंड नेशन में चलते हैं, वहां पर अपना क्या करेंगे हम, प्रोडक्शन करेंगे, और उसके बाद में वहां से हम क्या करेंगे, माल को एक्सपोर्ट कर देंगे कहां पर, यूरोप के अंदर में। यानी कि एक तरीके से देखा जाए तो जो ऑब्जेक्टिव था उसको आपने क्या किया, बाईपास कर दिया ना। ऑब्जेक्टिव क्या था अल्टीमेटली कि भाई कार्बन का एमिशन किसी तरीके से रोका जाए, लेकिन आपने क्या किया कि कार्बन के एमिशन की लोकेशन को शिफ्ट कर दिया। प्रोडक्ट तो वही यूज हो रहा है, क्या है, प्रोडक्ट तो वही यूज हो रहा है। तो इसको हमने बोला कार्बन बॉर्डर टैक्स, यानी कि यूरोपियन यूनियन ने कहा कि भाई साहब कोई भी सामान अगर बाहर से आएगा और जो क्या है कार्बन इंटेंसिव है, जहां से कार्बन का क्या हो रहा है, एमिशन हो रहा है, तो उसके ऊपर में क्या करेंगे हम, क्या करेंगे, टैक्स लगाएंगे। तो इसका क्या है, इंपैक्ट भारत के ऊपर में बहुत पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि भारत ने क्या प्रोडक्शन किया है सबसे ज्यादा इस समय पर हो रहा है और उसका हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। स्टील हो गया और सीमेंट हो गया। तो स्टील और सीमेंट को हम क्या करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं कहां पर, यूरोपियन यूनियन में, यूरोपियन मार्केट के अंदर।
और स्टील और जो सीमेंट है वो सबसे ज्यादा क्या करते हैं, कार्बन का एमिशन करते हैं। तो अगर आप उनके ऊपर में टैक्स लगाने लग जाएंगे, क्या उनके ऊपर में टैक्स लगाने लग जाएंगे, जिसके क्या कारण में क्या होगा, जो प्राइस है वो बढ़ जाएगा और उसके कारण में जो एक्सपोर्ट है उसके ऊपर में क्या पड़ेगा, इंपैक्ट पड़ेगा। और एक्सपोर्ट डायरेक्टली हमारी इकोनॉमी से लिंक्ड है मेरे दोस्त, क्या है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई। कंपनी को कंपनी को क्यों बेनिफिट नहीं हो रहा, आप ये चीज समझो। यूरोप में किसी ने कह दिया भाई अब तुम कार्बन का एमिशन नहीं कर सकते हो, अब जब तक मैं प्रोडक्शन नहीं करूंगा तब तक मैं एमिशन कैसे रोक पाऊंगा। अगर मेरे को प्रोडक्शन करना है, कंपनी के लिए मैंने मैन्युफैक्चरिंग करनी है तो प्रोडक्शन होगा, तो यहां पर मेरे ऊपर में फाइन लगे, पेनल्टी लगे, उस चीज के लिए कोई दिक्कत हो, उसके कारण मैं क्या करूं, मैं यहां से इसको दूसरी जगह पे शिफ्ट कर लेता हूं जहां पर क्या हो, कोई दिक्कत ही लेने देने वाली बात ना हो। तो याद रखिएगा कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म, जिसको हम क्या बोलते हैं, कार्बन टैक्स बोलते हैं, ठीक है। ये याद रखिए कौन लगा रहा है, यूरोपियन यूनियन लगा रही है, ठीक है। ये फर्स्ट कार्बन बॉर्डर टैक्स है, ठीक है, ठीक है। चलें नेक्स्ट है great green wall of Sahel region. उस दिन मैंने पढ़ाते पढ़ाते कराई दिया था, जब आप अफ्रीका को देखते हैं तो वहां पर दोस्त डेजर्टिफिकेशन को रोकने के लिए कि ये जो डेजर्ट है ये नीचे की तरफ ना जाए, आप सभी देखेंगे ये ग्रीन, ये थोड़ा सा व्हाइट, तो इस डेजर्टिफिकेशन को रोकने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इस पूरे रीजन के अंदर में पेड़ लगा रहे हैं, जंगल टाइप में बना रहे हैं, और जिसके कारण में ये डेजर्टिफिकेशन नीचे की तरफ में ना जाए। तो क्या है, ये इनिशिएटिव है जहां पर आप एरेबल लैंड जो है साहिल रीजन के अंदर, इसी को हम साहिल रीजन भी बोलते हैं, जो आपका ये वाला रीजन है डेजर्ट वाला, ठीक है, जिससे क्या हो, जो सहारा डेजर्ट से जो नीचे वाला एरिया है वहां पर डेजर्टिफिकेशन इंक्रीज ना हो, ठीक है। तो याद रखिएगा, जिबूटी हो गया आपका, एरिट्रिया हो गया, एथोपिया हो गया, सूडान हो गया, चाड हो गया, नाइजर हो गया आपका, Nigeria, Mali, Burkina Faso, Mauritania और सेनेगल, ये सारी की सारी कंट्रीज इसके अंदर में क्या है, इन्वॉल्व है, जहां पर आप फॉरेस्ट्री कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, फॉरेस्ट्री कर रहे हैं यहाँ पर, और एक वॉल टाइप की बना रहे हैं। क्या है, एक वॉल टाइप की आप बना रहे हैं, ठीक है। ऐसी मैंने एक बार बताया था आपको ओशन वॉल, वो भी किससे रिलेटेड है, अफ्रीका से रिलेटेड है, याद है, याद करिएगा, ठीक है। चले नेक्स्ट है आपका इंडिया कूलिंग एक्शन प्लान। अब इस चीज को ऐसे समझिए कि भारत जितना ज्यादा गर्म होगा, गर्म गुस्से वाला गर्म नहीं, टेम्परेचर वाला, उतना ज्यादा उसको ठंडा करने के लिए क्या है, हमें एसी, फ्रिज, इन सब चीजों की जरूरत पड़ेगी। और जितना ज्यादा एसी फ्रिज की आपको जरूरत पड़ेगी उतना ज्यादा आपको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, और जितनी ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी आपको चाहिए उसका क्या होता है, क्या है उसका क्या होता है, उसका इंपैक्ट आपके, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन मैक्सिमम अभी भी कहां से हो रहा है, कोयले से हो रहा है, थर्मल। और थर्मल यानी कि कोयला क्या है, उससे कार्बन का एमिशन होता है, तो क्या है कार्बन के एमिशन को जो रोकना है, क्योंकि आप नेट न्यूट्रलिटी की बात कर रहे हो, आप बार बार कह रहे हो कि हम क्या करेंगे, कार्बन से जो हमें एनर्जी मिलती है, जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है, उसको हम क्या करेंगे, कम करेंगे। तो अल्टीमेटली आप क्या करें, भारत में जो राइजिंग टेम्परेचर है इसको क्या करना शुरू कर दें, कम करना शुरू कर दें। इसलिए हमने इंडिया का कूलिंग एक्शन प्लान बनाया, जिसके अंदर में हमने टारगेट लिया है कि भाई साहब दो हज़ार सैंतीस अड़तीस तक, यानी कि 2018 से शुरू करेंगे, दो हज़ार सैंतीस अड़तीस तक हम जो हमारे यहां पर डिमांड है 20 टू 25 परसेंट उसको क्या करेंगे, कम करेंगे। ठीक है, अब उसको कैसे कर सकते हो, देखो फॉरेस्टेशन एक सबसे अच्छी चीज है, सबसे अच्छा कॉन्सेप्ट है। ठीक है, सबसे अच्छा कॉन्सेप्ट है कि आप फॉरेस्टेशन करना शुरू करें, जिससे नेचुरली धीरे धीरे क्या होने लग जाए, कूल होने लग जाए। आप सभी एक और चीज जानते हैं, कूलिंग का एक और तरीका है कि आजकल आप कैसे स्ट्रक्चर बनाएं, कैसे घर बनाएं, जो क्या करे हीट को क्या नाम है रिफ्लेक्ट करके वहां पर एक एक तरीके से चैम्बर टाइप में क्रिएशन ना कर दे कि हीट और ज़्यादा क्रिएट होती रहे, जिसके कारण में और गर्मी होती रहे। तो आप नेचुरली कैसे एनवायरनमेंट को कूल कर सके, और उसके सबसे अच्छा एक सॉल्यूशन हर कोई आपको बताता, जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि अगर हीट वेव से आपको फाइट करना है, हीट आइलैंड हो गया, ये सब आपस में लिंक्ड है। तो उसके लिए क्या है, फॉरेस्टेशन, नेचुरल जो पॉन्ड्स हैं, जो लेक हैं, उनको आप दोबारा से क्या करें, रिवाइव करें, ये सारे के सारे सॉल्यूशन हो सकते हैं। ठीक है, तो क्लाइमेट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है भारत के अंदर में कि बहुत बहुत टेक्नोलॉजी। अब देखिए, आपने कहा कि भाई साहब भारत के अंदर में हमें कूलिंग, उसको क्या है, उसके अंदर में जो सेक्टर्स की डिमांड आ रही है, जो एनर्जी की डिमांड होती है उसको, तो अब पता है बहुत सारी इंडस्ट्रीज ऐसी होंगी जो कहेंगे यार कोई दिक्कत नहीं है, हम कम एनर्जी के ऊपर में भी क्या कर सकते हैं, कूलिंग कर सकते हैं, टेंशन मत लो। यानी कि ऐसी भी इंडस्ट्रीज निकल कर आएंगी। तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है भारत के अंदर में, भारत के कूलिंग सेक्टर के अंदर में। क्या है, कूलिंग सेक्टर के अंदर में इन्वेस्टमेंट को लेकर, तो वर्ल्ड के अंदर में ये भी इस समय पर देखा जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट अब देखते हैं SWAMIH investment fund, minister of finance के द्वारा। सिंपल सरल भाषा में समझाता हूं, special window for affordable and mid income housing fund, SWAMIH fund. आप सभी किसी घर के अगर मालिक हो जाते हैं तो आप क्या हो जाते हैं, स्वामी हो जाते हैं, है ना। अब क्या है कि बहुत सारे प्रोजेक्ट ऐसे हैं मेरे दोस्त जो कंप्लीट नहीं हो पाए, जिनके कारण में क्या हो रहा है, उनको घर नहीं मिल पाया। तो इसलिए क्या है, जो फंड, जो प्रोजेक्ट हैं जो रेरा से रजिस्टर्ड हैं, उनको कंप्लीट करना है। क्या कर रहा है, उनको कंप्लीट करना है, उसके लिए इस फंड का क्रिएशन हुआ है। ठीक है, इसलिए बनाया गया, फिर मैं बता रहा हूं, इसलिए was formed to complete the construction of stalled RERA registered affordable and mid income category housing project. जिसके कारण में क्या होगा, मतलब पैसा ना होने के कारण में बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो रुके हुए हैं।
जो मिड इनकम कैटेगरी के अंदर में घर बन रहे हैं, रेरा रजिस्टर्ड अफोर्डेबल इन क्या में घर बन रहे हैं। आप सभी ने फ्लैट्स का जिक्र सुना होगा, गवर्नमेंट बनाती नहीं है कि भाई साहब वहां पर फ्लैट्स बना दिए, फिर उसमें आप जाकर क्या करिए, वहां पर उसके अंदर में रजिस्टर कर लीजिए, खरीद लीजिए, ठीक है, सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। तो याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को नोट करिएगा कि उसको कंप्लीट करने के लिए इस फंड का क्या हुआ है, क्रिएशन किया गया, ठीक है। स्वामी फंड कौन, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा, इसके द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा, ठीक है। क्लियर है? किसी को कोई डाउट? किसी को कोई डाउट? चलें नेक्स्ट, ई संजीवनी पोर्टल क्या है? E Sanjeevani portal. Repeat repeat ये कह रहा हूं मैं, ये फिर कह रहा हूं कि कई सारे प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो पैसा ना होने के कारण में कंप्लीट नहीं हो पाए हैं। और आप सभी मेरे दोस्त जानते हैं कि सरकार का एम है कि भाई साहब हमें क्या करना है, हर किसी को घर प्रोवाइड करना है, पक्का घर प्रोवाइड करना है। तो वो प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हो पा रहे हैं, उनको पूरा करने के लिए स्वामी इन्वेस्टमेंट फंड का क्या किया गया है, क्रिएशन किया गया, जहां पर आप क्या करेंगे, कंस्ट्रक्शन जो रुके हुए हैं उनको दोबारा से एक्टिवेट किया जाएगा। आप अब देखिए वहां पर अगर काम होना शुरू होगा तो क्या होगा, बहुत सारे लोग यानी कि वर्कर भी तो काम करेंगे, उनको भी वेजेस मिलेंगे, यानी कि जॉब अपॉर्चुनिटीज भी क्या हो रही है, इससे क्रिएट हो रही हैं। नेक्स्ट है ई संजीवनी पोर्टल। ये क्या है, ministry of health and family welfare का इनिशिएटिव है। कई सारे लोग ऐसे एरिया में रहते हैं जहां पर अच्छे डॉक्टर्स हो पाना थोड़ा सा मुश्किल रहता है, डॉक्टर्स की एक्सेसिबिलिटी उस प्रकार की नहीं रहती है। तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए कि डॉक्टर टू डॉक्टर भी कनेक्ट किया जा सके, मान के चलिए कोई ग्रामीण क्षेत्र में या कहीं रिमोट एरिया में कोई ऐसे डॉक्टर हैं जिनको किसी डॉक्टर से सलाह लेनी है, किसी बड़े डॉक्टर से, या फिर कोई पेशेंट पेशेंट है उसको बड़े डॉक्टर से क्या करना है, सलाह लेनी है, तो उसके लिए क्या है, ई संजीवनी प्लेटफॉर्म बनाया गया। प्लीज इस पॉइंट को नोट करिएगा। अगर आपको कह दें सिर्फ इसमें डॉक्टर टू पेशेंट ही कनेक्शन हो सकता है, डॉक्टर टू पेशेंट ही क्या है कंसल्टेशन हो सकता है, तो गलत है। डॉक्टर टू डॉक्टर भी क्या है कंसल्टेशन हो सकता है, जहां पर जो रिमोट एरिया के जो डॉक्टर्स हैं, जो इनएक्सपीरियंस थोड़े से नए डॉक्टर हैं, वो हाईली रिनाउंड जो डॉक्टर्स हैं, जो बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं, उनसे क्या कर सकते हैं, कंसल्ट कर सकते हैं ई संजीवनी प्लेटफॉर्म के थ्रू, जहां पर आप घर पे रहते हुए ओपीडी क्या कर सकते हैं, सुविधा ले सकते हैं। वहां पर आप क्या कर सकते हैं, कंसल्ट कर सकते हैं, अपनी सारी चीजें परेशानियां बता सकते हैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, ठीक है। तो ई संजीवनी एक प्लेटफॉर्म है।
जहां पर क्या करोगे आप, फैसिलिटेट कर रहा है both doctors to doctor and patient to doctor tele consultation, ठीक है। इससे क्या हमने अचीव किया कि जो रिमोट एरिया है, ग्रामीण क्षेत्र है, वहां पर भी हम शहर के या फिर जो उस एरिया के सबसे बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं उनको हमने एक्सेसिबल बना दिया है। नेक्स्ट है परिवेश, बस इतना याद रख लें, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट से रिलेटेड, ठीक है, एनवायरमेंट से रिलेटेड। कैसे? एनवायरमेंटल से रिलेटेड कोई भी अगर क्लियरेंस चाहिए, किसी भी प्रकार की clearance, forest clearance, wild life, CRZ, आपका एनवायरमेंट, कोई भी, तो ये सिंगल विंडो हब हमने बना दिया है। अब आपको सारी चीजें यहीं से मिलेंगी। तो 2019 में इसको लॉन्च किया गया था। परिवेश की फुल फॉर्म क्या है? Proactive and responsive facilitation by interactive, virtuous and environmental single window hub. अब आपको किसी चीज का अप्रूवल लेने के लिए अलग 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 जगह पर अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। क्या है? अलग अलग जगह पर अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। आप परिवेश पोर्टल के थ्रू, सिंगल विंडो के थ्रू जितनी भी आपको क्लियरेंस चाहिए, एनवायरमेंटल क्लियरेंस चाहिए, फॉरेस्ट क्लियरेंस चाहिए, इससे क्या होगा? ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बनेगा। क्या होगा? ईज ऑफ डूइंग बिजनेस होगा। यहां पर आप अप्रूवल, रिजेक्शन सारी चीजें चेक कर सकते हैं, आपको अप्रेजल, एप्लीकेशन सबमिशन सारी चीजें यहां पर होंगी। तो परिवेश याद रखिएगा, एनवायरमेंट से रिलेटेड है, ठीक है। जहां पर क्या करेंगे आप, आपने अपना सबमिशन दे दिया, उसके बाद में इसमें होगा और various type of clearance, environment, forest, wild life, regulation zone, सारी क्लियरेंस आपको मिल जाएंगी, सब कुछ मिल जाएगा और उसके बाद आप अपने उस चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम। इसको हमने लॉन्च किया गया है और हमने टारगेट लिया 2026-27 तक हमने टारगेट लिया है, नेक्स्ट पाँच साल तक का हमने टारगेट लिया। और नई एजुकेशन पॉलिसी के साथ में हमने क्या किया है, इसके अंदर में इसको इंटीग्रेट किया। मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? मेन ऑब्जेक्टिव ये क्या है कि हमें जो लर्निंग है, जो लर्नर हैं फाउंडेशनल लेवल पर, लिटरेसी एंड न्यूमरेसी, पढ़ने की और कुछ सॉल्व कर पाने की क्षमता, उसको क्या करना है, इंक्रीज करना है, ठीक है। और जो हमारी जो रेंज है उसको क्या करना है, लगातार बढ़ाना है। इसी को आप कनेक्ट कर सकते हैं, वो क्या निपुण भारत करके एक स्कीम आई थी ना, निपुण भारत करके, उससे आप कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है। तो प्लीज याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो जो नॉन लिटरेट हैं उनको अगर देखा जाए पंद्रह साल और उससे ऊपर की, तो उनके अंदर में इसको क्या किया जाएगा, कोलैबोरेशन है किसका, एनसीईआरटी का, एनआईओएस का, और इसके अंदर मेन फोकस क्या है, लिटरेसी करनी है, कौन से नॉन लिटरेट जो क्या है पंद्रह और उससे साल ज़्यादा उम्र के, तो उनके अंदर में ये चीज़ करना है, याद रहेगा। न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम। अब आप सभी जानते हैं कि हमारे पास में संख्या बहुत ज़्यादा है, यंग जनरेशन बहुत ज़्यादा है, तो वो कैसे थोड़ा सा पढ़े लिखे हों, कैसा वो अवेयर हों, अगर थोड़ी सी भी उनको पढ़ना और लिखना अगर आया तो उससे क्या एक चीज़ हमें और सुविधा क्या मिलेगी कि हम फिर सोशल अवेयरनेस, फिर डिजिटल अवेयरनेस, ऐसे भी कैंपेन हम क्या कर सकते हैं, शुरुआत कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है पीएम विरासत का संवर्धन, पीएम विकास। तो इन शॉर्ट जो माइनॉरिटी से रिलेटेड स्कीम्स थी।
क्या थी? माइनॉरिटी से रिलेटेड बड़ी सारी स्कीम थी, जैसे उस्ताद स्कीम, सीखो और कमाओ, यानी कि ट्रेनिंग करते करते आप कमाओ, हमारी धरोहर, नई रोशनी नई मंजिल, कि क्या नाम विमेन के लिए था, विमेन एंटरप्रेन्योरशिप के लिए था माइनॉरिटी के अंदर में। प्लस में क्या था कि जो माइनॉरिटी के स्टूडेंट्स हैं वो जो UPSC वगैरह की तैयारी करें उनको फ्री ऑफ कॉस्ट कोचिंग वगैरह प्रोवाइड की जाएगी। तो पांच जो स्कीम्स थी उनको क्या किया गया, इंटीग्रेट कर दिया गया किसके अंदर में, पीएम विरासत का संवर्धन, जिसका नाम क्या है, पीएम विकास। मैं फिर इन शॉर्ट कह रहा हूं, पीएम विकास ने क्या किया है, पांच जो स्कीम्स थी उनको क्या किया, सबमर्ज कर दिया है एक स्कीम के अंदर में, ठीक है, ठीक है। इसके अंदर में क्या है, जो आपके माइनॉरिटी हैं, जो education, women entrepreneurship, skill development, उन सब के लिए काम करेगा। तो ये स्कीम किसके अंडर में काम करेगी, माइनॉरिटी ऑफ अफेयर्स के अंडर में। प्लीज याद रखिएगा क्या है पीएम विकास। आप सभी एक चीज और नोट कर रहे होंगे कि बहुत सारी स्कीम्स को क्या किया जा रहा है, कंसोलिडेट किया जा रहा है। जैसे आपने देखा होगा आ, महिला से रिलेटेड स्कीम्स को कर लिया गया, पोषण से रिलेटेड, न्यूट्रिशन से रिलेटेड स्कीम्स को एक जगह पर कर लिया गया। तो ऐसे ही मान के चलिए पीएम विरासत का संवर्धन, पीएम विकास, आपको सिंपल सी बात याद रखना है, जो माइनॉरिटी के डेवलपमेंट से रिलेटेड स्कीम्स है उनको एक जगह पे कंसोलिडेट किया गया। नेक्स्ट है प्रोबिटी पोर्टल। अब ये चीज समझिएगा, प्रोबिटी की क्या बात की जा रही है। इसको हमने इस तरीके से किया कि पहली बात तो ये समझिएगा, ये डीओपीटी के अंदर में आता है, department of personnel and training, ministry of persons and public grievances से रिलेटेड। 2017 में इसको लॉन्च किया गया था। किस लिए लॉन्च किया गया था? कि जो डाटा है मिनिस्ट्री से उसको लेकर आया जा सके कि भाई कैसे इश्यूज चल रहे हैं, कि मान के चलिए सैंक्शंस फॉर प्रोसिक्यूशन, उतने केसेस कैसे पेंडिंग है, ट्रांसफर, कि अगर मान के चलिए कोई क्रिटिकल ऑफिस है तो कितना वहां पर कितने समय पर क्या हो रहा है, ट्रांसफर हो रहा है। मान के चलिए जो सेंसिटिव पोस्ट हैं वहां पर ऑफिसर्स को क्या करना, आइडेंटिफाई करना, समझ रहे हो आप, समझने की कोशिश कर रहे हो। यहां पर यह कोशिश की जा रही है कि कैसे इंडियन जो गवर्नमेंट सिस्टम है उसके अंदर में क्या किया जाएगा, चीजों को और ज्यादा कैसे ट्रांसपेरेंट किया जा सके। जैसे कई सारे ऑफिसेज होते हैं, ऑफिसर्स होते हैं पिछले 10-10 साल से बहुत इंपॉर्टेंट क्या है इंस्टीट्यूशंस में बैठे हुए हैं, ठीक है, बैठे हुए, तो उसको सॉल्व करने के लिए क्या है, उसको सॉल्व करने के लिए ये चीज लेकर आया गया। तो मेन याद रखिएगा प्रोबिटी क्या है, जहां पर आप क्या करेंगे, rotation of officers on sensitive and non sensitive post to identify officers occupying sensitive post over three months, तीन महीने से ज्यादा जो लगातार बैठे हुए हैं इसके लिए, ठीक है। तो प्रोबिटी पोर्टल याद रखिएगा किस चीज से रिलेटेड है।
ठीक नहीं भाई, वो मैंने माइनॉरिटी की बात करी है, माइनॉरिटी वाली पांच स्कीम नाम लिखा तो पांच स्कीम वो सारी की सारी इसके अंदर में आ गई। देखिए आप सीडीएस की तैयारी कर रहे हो यार, लोगों ने दिया है एग्जाम, उनको हेल्प मिली है, आप अगर को लगता है तो आप कर लीजिए, नहीं लगता तो कोई बात नहीं। तो मैं ये नहीं कह सकता कि भाई सारे क्वेश्चन यहीं से आएंगे, लेकिन करंट अफेयर तो करंट अफेयर होता है। अब मान के चले भारत नेट भारत नेट प्रोजेक्ट अगर आ जाए तो भारत नेट प्रोजेक्ट तो किसी में भी आ सकता है। ये क्या है कि भाई 2.5 लाख यानी कि ढाई लाख जो हमारे यहाँ पर ग्राम पंचायत हैं उनको क्या करना है, फाइबर के थ्रू कनेक्शन करना है। तो 2015 में इसका नाम चेंज किया गया, प्लीज याद रखिए, मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन के द्वारा ये। 2011 में स्कीम लॉन्च थी, वैसे किस नाम से, नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क के नाम से। उसका नाम हमने चेंज कर दिया, भारत नेट कर दिया 2015 के अंदर में। और मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि ढाई लाख ग्राम पंचायत को ऑप्टिकल फाइबर के थ्रू हमें क्या करना है, कनेक्ट करना है। क्या करना है, कनेक्ट करना है, ठीक है। तो याद रखिएगा, इससे फिर आप मान के चलिए ग्राम पंचायत तक अगर आप क्या लेकर चले गए, आप वहां तक अगर फाइबर ऑप्टिक्स लेकर चले गए, सारी की सारी चीजें लेकर चले गए, तो क्या होगा, गवर्नेंस बढ़ेगा, एजुकेशन बढ़ेगा, ठीक है, वहां पर सर्विसेज बढ़ेंगी। अगर आप इंटरनेट बेस्ड जो सर्विसेज आप प्रोवाइड करते हैं, ई बैंकिंग, ये सब चीजें भी क्या होंगी, इंक्रीज होंगी मेरे दोस्त। क्या होंगी, ये सब चीजें भी इंक्रीज होंगी, ठीक है। चले नेक्स्ट है प्रोजेक्ट वानी। क्या है प्रोजेक्ट वानी? तो याद रखिएगा गूगल ऑफ इंडिया ने, मतलब गूगल इंडिया ने टीम करी है किसके साथ में, मीट, मतलब मिली है किसके साथ, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के साथ में, जिसके तहत में वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बिल्ड करेंगे कि भारत के अंदर में सेवन सेवेंटी थ्री डिस्ट्रिक्ट में जो जो भाषाएं बोली जाती हैं, जो लैंग्वेज सैंपल है, उसको क्या करेंगे, कलेक्ट करेंगे, और उसके बेसिस पर हम क्या है, इंडियन लैंग्वेजेस का एक डाटाबेस तैयार करेंगे। तो पी प्रोजेक्ट वानी किसका है, गूगल इंडिया का और आईएससी का एक कॉन्सेप्ट है, एक प्रोजेक्ट है, जिसके अंदर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्रिएट किया जाएगा, डाटाबेस क्रिएट किया जाएगा, जहां पर आप भारत के सारे डिस्ट्रिक्ट से क्या करेंगे, वहां से जो अलग अलग भाषाएं, जो डायलेक्ट्स यूज किया था उसको करेंगे। और इससे क्या होगा, रीजनल लैंग्वेजेस के अंदर में, क्या रीजनल लैंग्वेजेस के अंदर में सर्विसेज पहुंचा पाना, वो क्या है, आपको क्या करेगा, हेल्प करेगा करेगा, ठीक है। चले चले आगे बढ़ते हैं। प्रोजेक्ट वाणी, प्रोजेक्ट वाणी।
नेक्स्ट है, अब पढ़ते हैं ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स। क्या है ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स? ये इनिशिएटिव भारत के द्वारा लिया गया। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की अभी हमारे साथ पास क्या थी, प्रेसिडेंसी थी, जिसके अंदर में ये कहा गया कि आप ये चीज़ नोटिस करिएगा, कई सारे पीस कीपर जाते हैं जो आ, बहुत सारे ऐसे एरिया, ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ पर सिचुएशन बहुत ख़राब होती है, वहाँ पर यूएन के पीस कीपर जाते हैं ना फोर्स, तो वहाँ पर उनके अगेंस्ट में भी क्या किया जाता है, क्राइम किया जाता है, उनको भी कई जगह लोगों पर मार दिया जाता है। आप सभी ने न्यूज़ में सुना होगा कि कई सारे लोगों की जान चली जाती है, ठीक है। तो इसके अंदर में अकाउंटेबिलिटी को फिक्स करना, जो पीस कीपर जा रहे हैं यूएन के मिशन के ऊपर में, जहां पर थोड़ी सी दिक्कत है वहां पर शांति को स्थापित करने के लिए, वहां पर किसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्या है, किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो ग्रुप ऑफ फ्रेंड ये इनिशिएटिव शुरू किया गया। इसके अंदर में India, Bangladesh, Egypt, France, Morocco, Nepal, ये सभी रहे। तो ये क्या है, to promote accountability for crimes against peace keepers, seek facilitation of capacity building and technical assistance to the host state authorities, ठीक है। तो धीरे धीरे इंडिया डाटाबेस लॉन्च करेगा और ये बताया कि कितने ब्लू हेलमेट, आप सभी जानते हैं यूएन के जो पीस कीपर होते हैं वो उनको ब्लू हेलमेट भी बोला जाता है क्योंकि वो ब्लू कलर का हेलमेट पहनते हैं, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें याद रखिएगा। तो group of friends will convene two meetings of its member year per year. Suraj ji मैंने बताया तो पीछे यार कि वो पीएम विकास के अंदर में सिर्फ पांच ही स्कीम आई है भाई, पांच ही स्कीम आई है जो माइनॉरिटीज के लिए शुरू की गई थी, जो माइनॉरिटीज के लिए शुरू की गई थी। नेक्स्ट है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ। 1919 में आईएलओ की स्थापना होती है और ये एकमात्र ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर में तीन लोग इन्वॉल्व हैं। कौन कौन से, आप यकीन मानिए कौन कौन से, गवर्नमेंट है, जो जॉब दे रहे हैं एम्प्लॉयर है, और जो वर्कर है। ये तीनों लोगों ने क्या किया है इसके अंदर में है, प्लीज याद रखिए क्या है, तीनों लोग इसके अंदर में। तो इंडिया क्या है, फाउंडर मेंबर है आईएलओ का, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है। और एक और चीज याद रखिएगा, भारत ने मतलब आईएलओ के आठ कन्वेंशन होते हैं, अलग अलग कन्वेंशन है, चाइल्ड लेबर से रिलेटेड, बॉन्डेड लेबर, इन सब चीज़ों से रिलेटेड। तो भारत ने क्या किया है, छह कन्वेंशन को हमने साइन किया है। इस कन्वेंशन से रिलेटेड एक बार क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है कि भारत ने सारे के सारे कन्वेंशन को क्या किया है, रेटिफाई कर लिया है। नहीं, ऑल कन्वेंशन को हमने रेटिफाई कर लिया एक्सेप्ट टू, एटी सेवन और नाइनटी एट। तो एक बार होमवर्क के नाते देख लीजिएगा कि एटी सेवन और नाइनटी एट कन्वेंशन किस चीज़ से रिलेटेड है, ठीक है। मैं बता देता हूँ, वो स्ट्राइक से रिलेटेड है, ठीक है, तो आप उसको कर सकते हैं। इसको नोबेल पीस प्राइज नाइनटीन सिक्सटी नाइन के अंदर ही मिला था। और बहुत सारी रिपोर्ट निकालते हैं, जैसे world employment report, social outlook report, world social protection report, ऐसी रिपोर्ट हमने ऑलरेडी डिस्कस करी है। तो आईएलओ के बारे में पढ़ लीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या कि आठ इसके कन्वेंशन है, उसमें से भारत ने सारे कन्वेंशन को रेटिफाई नहीं किया है, छह कन्वेंशन को हमने रेटिफाई किया, उसमें से अभी दो कन्वेंशन तो हमने पिछले तीन चार साल के अंदर में रेटिफाई किए, ठीक। नेक्स्ट है यूएनएससी रेजोल्यूशन 2593।
तो यूएनएससी रेजोल्यूशन 2593 क्या है? ये अफगानिस्तान वाले से रिलेटेड है। तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने अफगानिस्तान के अगेंस्ट में ये रेजोल्यूशन लिया और ये कहा कि अफगान टेरिटरी का यूज नहीं किया जाएगा किसी दूसरी कंट्री के ऊपर में अटैक करने के लिए। ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, कि आपसे क्वेश्चन आ जाए, देखिए आप सभी वन टू सिक्स सेवन पढ़ते हो, तो अगर पूछ लें आपसे 2593 रेजोल्यूशन किससे रिलेटेड है, तो अफगानिस्तान से रिलेटेड है कि अफगानिस्तान की जो सॉइल है, क्योंकि तालिबान ने क्या किया, उसका टेक ओवर कर लिया, तालिबान की सरकार वहां पर स्टैब्लिश हो गई है, तो अफगान की जो सॉइल है वो किसी दूसरे देश के अगेंस्ट में यूज नहीं की जाएगी। ठीक है, तो अब नेक्स्ट है एशियन फाइव कंसेंसस। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये मुझे सबसे ज्यादा इसके चांसेस लग रहे हैं। तो आप सभी जानते हैं कि म्यांमार के अंदर में एक सरकार थी, सरकार को हटाकर वहां पर क्या हुआ, आर्मी ने अपना रूल क्या, रूल क्या किया, स्टैब्लिश कर लिया, यानी कि आर्मी ने कूप कर दिया। अब उसके बाद में वहां पर डेमोक्रेसी को कैसे स्टैब्लिश किया जाए, तो क्वेश्चन क्या चल रहा है कि भारत का स्टैंड क्या होगा या बड़े बड़े नेशन का स्टैंड क्या होगा। जैसे चाइना म्यांमार का फुल सपोर्ट कर रहा है आर्मी का उनके। अब भारत के सामने बहुत बड़ा डायलमा आया, क्या कि अगर हम डेमोक्रेसी को फेवर करते हैं और तो हम आर्मी के अगेंस्ट हो जाएंगे। अब आर्मी के अगेंस्ट अगर हम होते हैं तो म्यांमार की जो आर्मी है उसके हमारे साथ में रिलेशन बहुत अच्छे रहे हैं। मैंने कई बार आपको पढ़ाया कि म्यांमार के अंदर में छुपके बैठे हुए थे हमारे देश के अंदर में इंसर्जेंसी फैलाने वाले कई सारे ग्रुप, तो उनको सफाया करने में इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। साथ में ही म्यांमार के अंदर में हमारे यानी कि भारत के बहुत सारे इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट भी हैं, है ना। तो भारत के सामने डायलमा आया, तो एशियन जो association of South East Asian country है, उन्होंने क्या किया, फाइव पॉइंट एजेंडा बनाया कि कैसे पॉलिटिकल क्राइसिस को म्यांमार के अंदर में खत्म किया जा सकता है। पहला कहा कि भाई साहब सबसे पहली बात तो वॉयलेंस इमीडिएट लेवल पर खत्म होना चाहिए, दूसरा कंस्ट्रक्टिव डायलॉग होना चाहिए, ठीक है। तीसरा क्या है, स्पेशल आसियान के जो सारे के सारे लोग जाएंगे वो सारे के सारे लोग बैठेंगे। तो ये न्यूज में इसलिए था कि उन्होंने ये रिक्वेस्ट करी थी कि इंडिविजुअल लेवल पर कंट्रीज जो सपोर्ट कर रही हैं वहां की आर्मी को, उनको वो नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखिए चाइना सपोर्ट कर रहा है, रशिया सपोर्ट कर रहे हैं, भारत ना सपोर्ट कर रहा है ना उसको कंडेम कर रहा है, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें हैं, ठीक। तो ये न्यूज़ के अंदर बना हुआ था कि और यूएसए ने क्या किया, सैंक्शंस लगा दिए हैं। तो अब भारत के ऊपर में ये आरोप लग रहा था कि भारत किसके साथ रहेगा, मतलब पॉलिटिकल स्टैब्लिशमेंट के साथ जाएगा या डेमोक्रेसी के साथ जाएगा या फिर आर्मी के साथ जाएगा। तो ये उससे इससे रिलेटेड है, ठीक। नेक्स्ट है सार्क करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क।
आप सभी को ये पता होगा दोस्तों, सार्क करेंसी स्वैप फैसिलिटी 2012 में बनी थी, जहां पर यह कहा गया था अगर शॉर्ट टाइम के लिए मान के चलिए किसी के पास में फॉरेन करेंसी का बिल्कुल खत्म होने की कगार पे आ जाए, यानी कि बैलेंस ऑफ पेमेंट वाला क्राइसिस आ जाए, क्या आ जाए, बैलेंस ऑफ पेमेंट वाला क्राइसिस आ जाए, तो आप आपस में दो कंट्रीज क्या कर सकते हैं, करेंसी को स्वैप कर सकते हैं, आपस में एक्सचेंज कर सकते हैं, जिससे आप बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस से क्या है निकल सके, बाहर निकल सके, ठीक है। वरना अभी आप देखें बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस होता है तो आपको किसके पास जाना पड़ता है, आईएमएफ के पास में, कि भाई साहब मुझे इतने कुछ पैसे दे दीजिए जिससे क्या है मैं अपने देश के अंदर में जो चीजें हैं उसको क्या कर सकूं, मंगा सकूं। तो याद रखिएगा, तो आरबीआई ने करेंसी स्वैप एग्रीमेंट को क्या किया है, साइन किया है, किसके साथ है, मालदीव के साथ में, ठीक है। तो कभी अगर मालदीव को जरूरत पड़ती है तो हम अपनी तरफ से क्या कर सकते हैं, यहाँ से उनको जैसे इंडियन रुपी हो गया, यूरो हो गया या यूएस डॉलर, ये हम उनको दे सकते हैं। तो करेंसी स्वैप एग्रीमेंट फ्रेमवर्क ये किसको काउंटर करने के लिए, आईएमएफ को काउंटर करने के लिए है, ठीक है। चलें, स्वैप मतलब भैया बदलना, करेंसी स्वैप करेंसी चेंज करना, एक्सचेंज करना। नेक्स्ट है India Central Asia security meet. अभी भारत ने कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान के साथ में क्या किया है, मीटिंग करी है, और ये तीसरी तीसवीं एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया जा रहा है भारत और सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ। आप, आप सभी जानते हैं सेंट्रल एशियन जो कंट्रीज हैं, जो भी नाम मैंने आपको बताए, ये सभी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि यहाँ पर रिसोर्सेज भी हैं, प्लस में ये बॉर्डर किसके साथ शेयर करते हैं, आपके रशिया के साथ भी, इधर इसमें चाइना का भी इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है। तो लगातार इंडिया, अच्छा इसीलिए आपको ध्यान होगा कि ईरान के अंदर में हमने इसीलिए तो क्या बनाया, वो पोर्ट बनाया ना, कि हम सेंट्रल एशियन रीजन में अपनी कनेक्टिविटी को इंक्रीज करना चाहते हैं। हमने जो अफगानिस्तान के अंदर में, क्या अफगानिस्तान के अंदर में जो इतना इन्वेस्टमेंट किया, उसके पीछे रीजन तो यही है ना कि हम यहां पर अपना क्या करना चाहते हैं, इसको इंक्रीज करना चाहते हैं प्रेजेंस को। तो प्लीज इस पॉइंट को नोट करिएगा। प्लस में एससीओ है क्योंकि न्यूज में, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसलिए भी ये क्या जाता है, न्यूज के अंदर में आ जाता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है लैशन कॉरिडोर, ये आ सकता है, इसके आने के सबसे ज्यादा चांसेस है। तो आप सभी को पता होगा कि अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में लड़ाई चल रही थी, युद्ध हो रहा था उस समय पर, ठीक है। तो उसके अंदर में एक रीजन है जिसको करबख रीजन भी बोला जाता है, नागोर्नो रीजन भी बोला जाता है, जिसपे क्या है डिस्प्यूट है, जिसपे क्या है डिस्प्यूट है अभी भी। और इसी के कारण से यहां पर हमेशा थोड़े थोड़े समय के बाद में यहां पर वॉर होती रहती है, किसके बीच में, अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में, ठीक है। अब आपको पता है अजरबैजान इधर की तरफ में जाते हो तो क्या होता है, बाकू आप पढ़ते हो तो, अच्छा एक होमवर्क है <laughs> ये, चलिए होमवर्क आपके लिए एक और ले आता हूं, ठीक। बताइए आर्मेनिया किस ओशन या सी के साथ अपनी बॉर्डर को टच कर रहा है या खोल रहा है या नहीं करता है, ये बताइए। और अजरबैजान किस बॉर्डर के साथ में? अब देखिए मैं आपको बता दूं, यहां पर कॉन्सेप्ट आएगा मेडिटेरेनियन सी भी आपके दिमाग में आएगा, आपके दिमाग में कैस्पियन सी भी आएगा, आपके दिमाग में ब्लैक सी भी आएगा। तो मैप पर तुरंत लोकेट कर लीजिएगा, ठीक क्या है, लोकेट कर लीजिएगा, ठीक है। तो लाचिन कॉरिडोर ये एक ऐसा कॉरिडोर है जो क्या करता है, इन दोनों नेशंस को क्या करता है, आपस में कनेक्ट करता है, ठीक है। ये ओनली रोड है जहां पे दो टेरिटरीज आपस में क्या होती हैं, कनेक्ट होती हैं, जिसको लाइफ लाइन भी बोला जाता है। किसके लिए? नागोर्नो करबक रीजन के अंदर में। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, नागोर्नो करबक रीजन किस चीज की, कहां से है, कहां से है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये किसके बीच में, अजरबैजान एंड आर्मेनिया के बीच में। तो याद रखिएगा जो नागोर्नो करबख जो रीजन है वो इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है किसकी तरीके से, अजरबैजान की। आप खुद सोचिए, है ये टेरिटरी कहां पर, अजरबैजान में, लेकिन उसको कंट्रोल कौन कर रहा है, कंट्रोल कौन कर रहा है, आपका आर्मेनियन मिलिट्री कर रही है। तो इसी कारण से यहां पर हमेशा डिस्प्यूट बना रहता है, ठीक है। तो यहां पर एक लाशिन कॉरिडोर है जिसको ये कहा गया कि भाई साहब जब वॉर हुई थी तो कहा गया था लाशिन कॉरिडोर को क्या करते हैं, ब्लॉक कर देंगे, जिसके कारण में आर्मेनिया और करबक रीजन के बीच में क्या है, कोई भी वो नहीं बचेगा कम्युनिकेशन, ठीक है। तो याद रखिएगा, ठीक है। तो प्लीज़ याद रखिएगा लैशिन कॉरिडोर कौन से रीजन में, और यहाँ की इसको प्लीज़ नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलें साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड देखते हैं। हकुतो आर मिशन वन, पहला जापान का लूनर मिशन जहां पर आप क्या है, प्राइवेट कंपनी के द्वारा इसको किया जा रहा है, बस इतना याद रखिएगा। इसके अंदर में जो जापानीज स्टार्टअप है आई स्पेस, उसने क्या किया है, उसको लॉन्च किया गया मून के ऊपर में। तो किसने लॉन्च किया, स्पेसक्राफ्ट कौन था, कौन सा यूज किया गया, स्पेस एक्स फाल्कन नाइन। किसका है फाल्कन नाइन, किसका है, स्पेस एक्स, एलन मस्क साहब की। तो उन्होंने किसको किया, Hakuto R M one lander को लेकर गए, Hakuto R M one lander को लेकर गए। तो प्लीज याद रखिए Hakuto R M one lander किससे रिलेटेड है, जापान से रिलेटेड, बस याद रखिएगा, ठीक है। तो एम वन जो लैंडर है वो कहाँ पर सॉफ्ट लैंडिंग करेगा, एटलस केटर। एटलस केटर कहाँ पर है, आ, मून के उधर आगे जाएंगे, साउथ ईस्टर्न एज की तरफ जाएंगे। अब आप एक और चीज़ देखिएगा, मून के ऊपर में लैंडिंग करना अभी भी इतना आसान नहीं है, क्योंकि आप अभी देखेंगे चंद्रयान टू में हमने लैंडिंग करने की कोशिश करी थी, बट वो सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाई थी, ठीक है। तो अगर देखा जाए United Space, US, China and USSR, उन्होंने सिर्फ क्या कर सके हैं, सॉफ्ट लैंडिंग को अचीव कर सके हैं। उसके अलावा अभी तक और कोई सॉफ्ट लैंडिंग नहीं कर पाया है मून के सरफेस पे। भारत ने कोशिश की थी लेकिन सॉफ्ट लैंडिंग हम नहीं कर पाए थे, ठीक है। सॉफ्ट लैंडिंग का मतलब क्या था कि जो आप लैंड करना, देखिए एक हो गया उसके इर्द गिर्द चक्कर मारना ऑर्बिट में। फिर उसके अंदर से जाता है लैंडर जो वहां पर लैंड करता है उनकी जमीन पर। फिर उसमें से निकलकर एक रोबोट निकलता है जो घूमता है चारों तरफ, आ, क्या करता है, वर्क करता है, सारी चीजें इकट्ठा करता है, तो उसको बोलते हैं हम रोवर। जो लैंड करता है, जो देखिए जाकर गिरेगा, उसको बोलते हैं हम क्या, लैंडर। तो लैंडर अभी तक यूएस, चाइना और उसके अलावा कौन सा, सोवियत, उसके अलावा किसी ने भी अभी तक सॉफ्ट लैंडिंग नहीं करी है, ठीक है। हमारी जो लैंडिंग थी ऑर्बिट में हम बहुत अच्छे से पहुंच गए थे, मून ये रहा, उसके चारों तरफ घूम रहे थे, लेकिन जब लैंड करना था तो क्या होता है, क्रैश हो गया था वो, सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाई थी, हार्श लैंडिंग हुई थी, ठीक है। ऐसी दोस्तों एक राशिद, राशिद क्या है, यूएई का मून रोवर है। ये चीज समझिए, ये क्या है, हकुतो आर, ये क्या है, लैंडर है जो लैंड करेगा। राशिद क्या है, यूएई का रोवर है, एक तरीके से रोबोट समझ लीजिए, एक तरीके से मशीन समझ लीजिए, जो उसके ऊपर में घूमेगी। क्या है, उसके ऊपर में घूमेगी और वहां से क्या करेंगे, सारी चीजें लेकर आएंगे। वहां से क्या करेंगे, सामान लेकर आएंगे रिसर्च के लिए, डेवलपमेंट के लिए, मतलब डेवलपमेंट इन the sense research के लिए, फर्दर मतलब वहां की मिट्टी लिया है, वहां पर क्या चीज हो रही है, सारी की सारी चीजें, ठीक है। तो ये हकूतों के साथ में ये गया था। किसका है ये, यूएई का पहला मून रोवर है, ठीक है, ठीक है। ऐसी दोस्तों एक और है परसेवरेंस, आपने तस्वीरें देखी होंगी, बहुत ज्यादा क्या करता है, फोटोज क्लियर क्लियर भेजता रहता है ये रोवर। इसने क्या किया है, चांद के ऊपर में पहुंच गया है, आ, क्या नाम है, चांद कह रहा हूँ सॉरी, ये मार्स के ऊपर में पहुंच गया है परसेवरेंस, ठीक है। परसेवरेंस मिशन क्या है, नासा का मिशन है, नासा का मिशन है जो किस पे गया है, मार्स के ऊपर में गया है, प्लीज याद रखिए। तो क्या करता है ये, वहां पर वहां की क्लीन क्लीन तस्वीर भेजता रहता है, कहता है भाई साहब आज यहाँ पर तूफान आ गया। कभी आपके पास समय हो ना तो सर्च करना परसेवरेंस इमेजेस ऑफ मार्स, तो बड़ी बढ़िया बढ़िया मार्स की इमेजेस भेजता रहता है ये, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीज़ें करता है, जैसे इसका एक सैंपल इसने कलेक्ट किया था सॉइल का और रॉक का, जहाँ पर इसने कहा कि भाई साहब ये तरीके से हमें ऐसा लगता है कि यहाँ पर पहले कभी कोई लाइफ रही होगी। मतलब आप सोचिए कितना फैसिनेटिंग है कि मार्स, मून, वीनस, इन सबको देखना, इन सबके अंदर में देखना कि भाई साहब यहाँ पर क्या कभी कोई लाइफ रही है, जैसे अर्थ जैसी लाइफ यहाँ पर भी रही है, ठीक है। तो याद रखिएगा। और एक और याद रखिए, जेजेरो क्रेटर, जेजेरो क्रेटर कहाँ पर है, मार्स पर ही है, ये भी याद नोट करके रख लीजिएगा, ठीक है, जेजेरो क्रेटर। नेक्स्ट है डीप फेक टेक्नोलॉजी। मैंने ऐसा कभी कुछ कहा नहीं, मैं ऐसी जगह पर था नहीं, लेकिन आपने फिर भी क्या किया, टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हुए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करते हुए रियल अपीयरेंस, वॉइस, प्रेजेंस सब क्रिएट कर दो, उसको बोला जाता है डीप फेक।
जहां पर आप क्या करोगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू आप इमेजेस, ऑडियो, वीडियो इन सभी को एक साथ लेकर आओगे और आप मिस इंफॉर्मेशन फैलाने के लिए रियल पर्सन को रिप्लेस कर दोगे अपनी जो फेक वीडियो है, फेक ऑडियो है, फेक इमेज उसके थ्रू। और ये क्या है, आने वाले समय में बहुत बड़ा क्या कर सकती है, एक रूप ले सकती है क्राइम का आने वाले समय में। आप खुद सोचिए, कोई देश किसी दूसरे देश के अगेंस्ट में इसका यूज कर सकता है। आप खुद सोचिए, कोई आ, क्या नाम है, कम्युनिटी आपस में इसका यूज कर सकते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज आपस में इसका यूज कर सकते हैं। तो डीप फेक टेक्नोलॉजी आने वाले समय में एक बहुत बड़ा थ्रेट लेकर आ रही है और भारत में डीप फेक टेक्नोलॉजी को कंट्रोल करने के लिए अभी कोई लीगल प्रोविजन नहीं है, कोई लीगल प्रोविजन नहीं है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है टू अफ्रीका पर्ल्स। अफ्रीका के इर्द गिर्द क्या करना है, अफ्रीका के इर्द गिर्द आप क्या कर रहे हैं, वहां पर कनेक्टिविटी को इंक्रीज करना चाह रहे हैं। उनको क्या कर रहे हो, सब सी यानी कि सी के नीचे केबल सिस्टम को आप क्रिएट कर रहे हो। तो याद रखिएगा, two Africa pearls is one of the world's longest sub sea cable system, ठीक है, जो इंटरकनेक्ट करेगा किसको, आपके अफ्रीका, एशिया, यूरोप के उनको। तो फेसबुक ने किसके साथ में आ, किया, मतलब फेसबुक को आप सभी जानते हैं मीटा अब नाम हो चुका है। फेसबुक ने हमारी जो एयरटेल है, भारतीय एयरटेल, उसके साथ में कोलैबोरेट किया कि वो एक्सपेंड करेंगे टू अफ्रीका पर्ल को इंडिया की तरफ में, यानी कि इंडिया के साथ में भी कनेक्टिविटी को इंक्रीज करेंगे, ठीक है। तो कंपनीज के नाम याद रख लीजिएगा, टू अफ्रीका पर्ल किस चीज़ से रिलेटेड है, वहाँ पर कनेक्टिविटी को इंक्रीज करने से रिलेटेड, जहाँ पर आपका मेन ऑब्जेक्टिव है कि अफ्रीका, यूरोप और एशिया को आप कनेक्ट करेंगे और आप क्या करेंगे, सब सी यानी कि सी के नीचे सबसे बड़ा केबल सिस्टम को स्टैब्लिश करेंगे, ठीक है, क्लियर है। जिसके अंदर में आप अप्रोक्सीमेटली देखा थर्टी सेवन थाउजेंड किलोमीटर लंबी आप करेंगे, जहां पर आप ट्वेंटी थ्री कंट्रीज़ को आपस में क्या करेंगे, कनेक्ट करेंगे। और ये कहा जा रहा है इस प्रोजेक्ट को और एक्सटेंड किया जाएगा, तो धीरे धीरे ये क्या करेगा, फिक्स लाइन ब्रॉडबैंड सारी चीज़ें बढ़ाएगा, कनेक्टिविटी बढ़ाएगा और जो अफ्रीका में रहने वाले लोग हैं उनको भी क्या करेगा, हेल्प करेगा, और देशों में भी रहने वाले लोग हैं उनको भी क्या करेगा, हेल्प करेगा। नेक्स्ट है चैट जीपीटी, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आपने सुन ही लिया होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जहाँ पर भी आपके हर प्रश्न को देने की कोशिश करेगा, उत्तर देने की कोशिश करेगा, आप जो चाहो वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी, आप जिस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। लेकिन अभी कहा गया है, आपने रिसेंटली देखा होगा कि कई सारे उसमें ये फेल होता हुआ भी हमें नज़र आता है, कई सारे उसके अंदर में सही एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन इसने हमसे शेयर नहीं करी है। चलिए अब कुछ कमिटीज़ को या कुछ और इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। एक है रंगनाथ मिश्रा कमीशन।
2004 में बनाया गया था। किस लिए बनाया गया था? ये बनाया गया था, इसका नाम था, इस is name of the National Commission for Religious and Linguistic Minorities. Ranganath Mishra commission का नाम था National Commission for Religious and Linguistic Minority. ये इसलिए देखा गया था कि भाई जो रिलीजियस और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज के जो इश्यूज है उनको कैसे स्टडी किया जाए। तो अपनी रिपोर्ट इन्होंने 2007 में सबमिट करी थी। इसके अंदर में इन्होंने एक बात कही थी, जैसे एसटी जो है वो रिलीजियस न्यूट्रल है, रिलीजन न्यूट्रल है, वैसे ही एससी जो स्टेटस है उसको भी क्या है, रिलीजन से हटा देना चाहिए। कोई अगर ट्राइब ट्राइबल एसटी है अगर वो, तो किसी भी रिलीजन को बिलोंग कर सकता है, ठीक है। तो ऐसे ही एससी के अंदर में, क्योंकि अभी आपको पता है ना ये बहुत ज़्यादा इस समय न्यूज़ में चल रहा है कि क्या कन्वर्टेड पर्सन को हमें रिजर्वेशन का प्रोविजन देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो इसने रिकमेंडेशन दिया था कि Dalit who have converted into Islam और Christianity to avail schedule caste status, यानी कि उनको शेड्यूल कास्ट का स्टेटस दे देना चाहिए। तो ये आजकल न्यूज़ में बहुत ज़्यादा चल रहा था, तो रंगनाथ मिश्रा कमीशन का जिक्र आया था, तो एक बार इसको भी देख लीजिएगा। नेक्स्ट है नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल। क्या है? North eastern council. तो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के अंदर में इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट के लिए ये काउंसिल बने थे। एक चीज नोट करिएगा, हमारे यहाँ पर कई सारी जोनल काउंसिल हैं, तो वो और ये नॉर्थ ईस्टर्न जोनल काउंसिल दोनों स्टैट्यूटरी बॉडी यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा नहीं बनी है, एक्ट के द्वारा बनी है। फर्क इतना है, जो नॉर्थ वेस्ट साउथ ये जो जोनल काउंसिल थी, जो सेंट्रल पांच जोनल जोनल काउंसिल थी, वो बनी थी आपकी किसके थ्रू? स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1954 के तहत बनी थी। प्लीज थोड़ा सा ध्यान दीजिए। लेकिन ये जो नॉर्थ ईस्ट की जो काउंसिल है कि वहां पर नॉर्थ ईस्ट के सारे स्टेट आपस में बैठकर क्या करते हैं, बैठते हैं और ये कोशिश करते हैं कि कैसे डेवलपमेंट इस रीजन में किया जाए, वो कौन सा 1971 के तहत में बनी थी। तो फिर याद रखिएगा, zonal council, north east council दोनों स्टैट्यूटरी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। बट अगर आपको कंफ्यूज करें कि जोनल काउंसिल के साथ साथ में लिख दें कि नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल ये भी क्या हुआ है, उसी समय पर स्टैब्लिश हुई है, तो आप कहेंगे नहीं, ये 1971 में बनी थी, ठीक है। पहली बात, कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में रहता सारा हिसाब किताब? Ministry of development of the north eastern region, ठीक है। और मैं फिर आपको कह रहा हूं कि ये ना ही कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, स्टैट्यूटरी बॉडी है जो नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल 1971 के तहत बनी थी। इसके अंदर में एक बार अमेंडमेंट हुआ है 2002 में। क्यों? पहले इसमें सात मेंबर थे खाली, जब 1971 में बनाया गया तो इसमें से सात मेंबर थे, सिक्किम इसका हिस्सा नहीं था। लेकिन जब 2002 के अंदर में अमेंडमेंट किया गया तो क्या किया गया, इसके अंदर में सिक्किम को भी ऐड किया गया, यानी कि आठ है अब इसके अंदर में, ठीक है। हेडक्वार्टर कहां पर है? शिलोंग में है। सारे के सारे चीफ मिनिस्टर, गवर्नर सभी के सभी इसके अंदर में भाग लेते हैं, ठीक है।
एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज नोट करिएगा, इसके चेयरपर्सन कौन होते हैं? पहले जो होता था ना, जो मिनिस्टर होते थे किसके, ministry of development of north eastern वाले, वही इसके चेयरपर्सन होते थे। अभी रिसेंटली हमने इसको चेंज किया है, अब कौन होते हैं इसके? Minister of home affairs, home minister जो होते हैं वो इसके क्या होते हैं, इसके अंदर में क्या होंगे, वो इसके चेयरपर्सन होंगे। प्लीज इस पॉइंट को नोट करिएगा, ठीक है। तो कोई डाउट इससे रिलेटेड किसी को? मेरे ख्याल में इससे रिलेटेड किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए मेरे दोस्त, ठीक है। तो ये याद रखिएगा नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल, ठीक है। नेक्स्ट है कारा। हमारे देश में अडॉप्शन होता है, लोग बच्चों को अडॉप्ट करते हैं देश के अंदर में भी, कई सारे लोग विदेश से आते हैं हमारे देश में बच्चों को अडॉप्ट करने के लिए, यानी कि इंटर कंट्री भी और इंट्रा कंट्री भी, है ना, यानी कि कंट्री के अंदर में भी अडॉप्शन होता है, ठीक है। और ऐसा भी होता है कि देश के अंदर में भी अडॉप्शन हो और कंट्री से कंट्री में भी अडॉप्शन होता है। तो उसको रेगुलेट करने के लिए, उसको देखने के लिए कौन करता है? हमारे पास में एक अथॉरिटी है, central adoption resource authority, CARA, जो किसके अंदर में काम करेगी? Ministry of women and child development के अंदर में। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, स्टैट्यूटरी बॉडी है, याद रखिएगा। तो Indian children and mandated to monitor and regulate in country and inter country, Bharat के अंदर में भी और दो कंट्रीज के बीच में भी अगर कोई आ, क्या होता है, ऐसा कोई अडॉप्शन होता है उसके लिए, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो कारा डेजिग्नेटेड अथॉरिटी है, सेंट्रल अथॉरिटी जो डील करती है इन सब चीज़ों से रिलेटेड, ठीक है। हमने एक हेग कन्वेंशन था। अब देखिए अडॉप्शन तो देश विदेश में भी हो सकता है, ऐसा तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ देशों के अंदर में होता। तो उन्नीस सौ तिरानवे नाइनटीन नाइनटी थ्री के अंदर में क्या थी एक एक कन्वेंशन, तो आपसे ये भी पूछ सकते हैं हेग कन्वेंशन किससे रिलेटेड है, तो याद रखिएगा चाइल्ड के अडॉप्शन से रिलेटेड है, चिल्ड्रन से रिलेटेड है, ठीक है। तो उसके लिए इसको किया गया था, तो कारा डेजिग्नेटेड है उसके कारण में भी, ठीक है, तो प्लीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो जुवेनाइल से रिलेटेड मामले सारे के सारे देखते हैं, कारा के बारे में इतना याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है रूल 267, ये न्यूज़ में बना हुआ था, ठीक है। रूल 267, रूल 267 ये कहता है कि भाई साहब जो आप काम अभी कर रहे हो, जो भी चीज़ आप देख रहे हो, जो प्री डिसाइडेड मैटर है, जो प्री डिसाइडेड एजेंडा है, उसको सस्पेंड करिए और इस इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर में क्या करिए, बात करिए। नोटिस दिया जाता है चेयरमैन को, चेयरपर्सन को, और फिर वो कहते हैं कि हाँ इसके ऊपर में होना चाहिए। तो आपसे अगर क्वेश्चन आ जाए रूल 267 किससे रिलेटेड है, राज्यसभा से रिलेटेड है, ठीक है। और इसका मेन काम क्या है, आपको कह देंगे कि डिस्क्वालीफाई करना, किसी को सस्पेंड करना, तो आप कह देंगे नहीं। इसका मेन काम क्या है, स्पेशल पावर देता है राज्यसभा के मेंबर को कि वो क्या करें, एक नोटिस दें जिसके तहत में जो प्री डिसाइडेड एजेंडा जो चल रहा था उसको क्या किया जा सके, सस्पेंड किया जा सके, ठीक है। और उसके बाद में जो दूसरा काम है उसको यहाँ पर डिस्कस किया जा सके जो और ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसके अंदर में चेयरपर्सन का रोल बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि उन्हीं के पास में पावर है कि वो मंजूरी देते हैं या नहीं देते, मंजूरी देते हैं या नहीं देते, ठीक है, सस्पेंशन ऑफ रूल को, ठीक है। तो याद रखिए 267। तो कई सारे लोगों ने आरोप लगाया कि जो 267 का जो यूज़ है वो नहीं किया जा रहा है, और 267 के तहत में क्या नाम है, राज्यसभा के जो चेयरपर्सन हैं वो अलग तरीके से काम कर रहे हैं, पार्लियामेंट को काम करने नहीं दे रहे हैं। इवन जो गवर्नमेंट है वो आरोप ये लगा रही है कि 267 का यूज़ किया जा रहा है अपोजिशन के द्वारा पार्लियामेंट के फंक्शन को रोकने के लिए, ठीक है। तो याद रखिएगा। कुछ एक्सरसाइजेज हैं, देख लेते हैं। एक्सरसाइज अग्नि वॉरियर किसके बीच में, किसके बीच में? आप इंडियन आर्मी और आपके सिंगापुर आर्मी के बीच में, बस इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट है सिट मैक्स, ऑलरेडी हम देख चुके हैं सिंगापुर, इंडिया और थाईलैंड के बीच में। सिम्बेक्स किसके बीच में? इंडिया और सिंगापुर के बीच में। प्लीज इन चीजों को नोट करते रहिए। कजिन, कजिन किसके बीच में? कजाकिस्तान और इंडिया के बीच में। लेकिन इसी को पहले हम प्रबल दोस्तक के नाम से भी जानते थे, तो ये भी क्वेश्चन अगर आ जाए, प्रबल दोस्तक और कजिन दोनों सेम है, किसके बीच में? इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में। नेक्स्ट एक्सरसाइज है एक्सरसाइज सूर्य किरण, किसके बीच में होगी? इंडिया और नेपाल के बीच में। किसके बीच में है? इंडिया और नेपाल के बीच में है, प्लीज नोट कर लीजिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाया है, कई बार पूछा जा सकता है। एक्सरसाइज से देखिए पूछा जाता है। युद्ध अभ्यास मैंने आपको बताया था, यू से याद कर लीजिए कौन? यूएस। तो इंडिया एंड यूएस के बीच में क्या है? ये एक्सरसाइज है। युद्ध अभ्यास न्यूज में था, ज्वाइंट एक्सरसाइज है। कहां पर? उत्तराखंड में। उत्तराखंड में होने के कारण में क्या होता है? चाइना के पेट में दर्द हुआ था। नेक्स्ट है ज़ॉम्बी वायरस। अब मानिए ज़ॉम्बी वायरस का मतलब क्या कि कोई वायरस, क्योंकि उसको कोई आ, वो नहीं मिला, किसी का सहारा नहीं मिला, कोई ऐसा कैटलिस्ट नहीं मिला जिस पे वो काम कर सके, इस कारण से वो किसी आइस के अंदर में, फ्रोजन एरिया में आ, चला जाए, डॉर्मेंट हो जाए, लेकिन वो है जिंदा अभी भी। अभी समझिए, यानी कि ज़ॉम्बी वायरस टर्म उन वायरस को दिया जाता है जो frozen in ice and therefore dormant. तो zombie virus have been dormant for many years due to being trapped inside the ice and have come to life after the ice melted. जैसे ही वो आइस पिघली, जैसे वो आइस के अंदर चले गए, अब वो डॉर्मेंट हो गए, यानी कि अब कोई काम नहीं कर रहे हैं। लेकिन जैसे ही वो आइस पिघली, तुरंत वो लाइफ उनके पास वापस आ गया, वो दोबारा से काम किया, यानी कि वो मरे नहीं थे, खत्म नहीं हुए थे अभी तक। वायरस को या तो खत्म कर दो तो वायरस खत्म नहीं हुए, वो अभी भी लाइफ थी, लेकिन वो इनएक्टिव थे, काम नहीं कर रहे थे। जैसे ही आइस मेल्ट की, तो अभी यूरोपियन रिसर्चर ने तेरह ज़ॉम्बी वायरस को क्या किया है, अभी फाउंड किया है, ठीक है, रशिया के साइबेरियन परमाफ्रॉस्ट के अंदर में। वहां पर आपके पूरी की पूरी शीट वो बिछी रहती है और उसके अंदर में बहुत सारी चीज़ें क्या हो जाती हैं, ट्रैप हो जाती हैं। तो प्लीज़ याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट अगर देखते हैं कमोडिटी मार्केट, तो कमोडिटी मार्केट क्या होती है, जैसे अभी आप सिंपल सी बात समझिए, स्टॉक्स खरीदते हो, सेल परचेज करते हो, है ना।
तो ऐसे ही आप क्या कर सकें, कॉमोडिटी को बेच सकें, आप खरीद और बेच सकते हैं कॉमोडिटीज़ को और उनके डेरिवेटिव्स को, उसको बोलते हैं कॉमोडिटी मार्केट। गोल्ड को बेच सकते हो आप, क्या नाम है, क्रूड ऑयल को बेच सकते हो, वीट को बेच सकते हो, खरीद बेच सकते हो। तो ये सारी की सारी चीज़ें, यानी कि रॉ मटेरियल का खरीद फरोख्त इसमें हो जाए, यानी कि एक तरीके से शेयर मार्केट में तो क्या करते हो आप, कंपनी के अंदर में शेयर बेचते हो और खरीदते हो। आप क्या है, कॉमोडिटी को यानी कि किसी सामान को, किसी गुड को खरीद और बेच सको किसी मार्केट के अंदर में, उसको बोलते हैं कॉमोडिटी मार्केट बोलते हैं। नेक्स्ट है millets. Please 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 my dear friend, 2018 को हम नेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में मना चुके हैं, पहली बात। 2023 को हम इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में मना रहे हैं। ये दोनों के बीच डिफरेंस, ये नेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स 2018 हो चुका है हमारा, इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट हम 2023 को मना रहे हैं, ये पॉइंट नोट करिएगा, ठीक है। और ये आपका फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने, जो यूएन की एजेंसी है, उसने इसको दी थी क्या परमिशन। और आप सभी जानते हैं कि मिलेट्स, अब इसके ऊपर में कितनी बात की जाए, मिलेट्स आप जानते हैं जिसको हम श्री अन्न इस बार के बजट में बोला गया, इससे बढ़िया कोई अन्न हो ही नहीं सकता। और ये क्योंकि पानी जहाँ पर कम है, एनवायरनमेंट उतना सही नहीं है, वहाँ पर भी उगाया जा सकता है। इससे आपको पता है, इससे बहुत सारे क्या मिलते हैं, मिनरल्स मिलते हैं, कई सारी बीमारियों का इलाज हो सकता है। जो फार्मर्स जहाँ पर और आप गेहूँ नहीं उगा सकते, हो सकता है आप गन्ना नहीं उगा सकते, एनवायरनमेंट की कंडीशन ऐसी नहीं है, वहाँ पर आप मिलेट्स उगाइए, वहाँ से आपको क्या मिलेगा, फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। चलें अब कुछ रिपोर्ट्स हैं उनको देखते हैं। रिस्टोरेशन बैरोमीटर, रिस्टोरेशन बैरोमीटर किसके द्वारा, आईयूसीएन के द्वारा रिलीज किया जाता है कि कैसे कैसे रिस्टोरेशन हो रहा है, लैंड को कैसे रिस्टोर किया जा रहा है, कैसे एनवायरनमेंट को रिस्टोर किया जा रहा है, अलग अलग पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करके, अलग अलग टारगेट्स को इंप्लीमेंट करके। तो रिस्टोरेशन बैरो रिपोर्ट, बैरोमीटर रिपोर्ट किसके द्वारा, आईयूसीएन के द्वारा। नेक्स्ट है ग्लास रिपोर्ट। ग्लास का फुल फॉर्म क्या है, global analysis and assessment of sanitation and drinking water. ये यूएन वाटर का इनिशिएटिव है जो डब्ल्यू एच ओ इंप्लीमेंट करता है। ये डब्ल्यू एच ओ कहता है कि वैसा खराब पानी के कारण में क्या होता है, बहुत सारे लोगों की बीमारी हो जाती है, बहुत ज़्यादा बीमारी हो जाती है। तो वाटर सैनिटाइजेशन एंड हाइजीन इसको मैनेज करना पड़ेगा। तो ग्लास रिपोर्ट कौन रिलीज करता है, डब्ल्यू एच ओ रिलीज करता है और यूएन वाटर उसके साथ में रहता है, ठीक है। यूएन वाटर और डब्ल्यू एच ओ रिलीज करता है और ये बताते हैं कि किस किस देश के अंदर में ड्रिंकिंग वाटर से रिलेटेड, हाइजीन से रिलेटेड, सैनिटाइजेशन से रिलेटेड ये सब चीज़ों के ऊपर में काम होना शुरू हुआ है, ठीक है। या कौन कौन से नेशन अच्छा इंप्रूव कर रहे हैं, ठीक है, कौन कौन सा रीजन इंप्रूव कर रहे हैं। और इसीलिए आपको ध्यान होगा कि भारत के अंदर में भी क्या चीज़ इंप्लीमेंट हो रही है, हर घर नल से जल, ठीक है। नेक्स्ट है इंडिया इनइक्वालिटी रिपोर्ट। इसी के बाद में ऑक्सफैम बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आ गया था, गवर्नमेंट ने क्रिटिसाइज भी किया था, कुछ एक्शंस भी हुए थे, अब आप सबको पता है सारी चीज़ें क्या क्या। तो इंडिया इनइक्वालिटी रिपोर्ट किसके द्वारा, ऑक्सफैम के द्वारा निकाला गया और ये कह रहा है कि भारत के अंदर में जो इनइक्वालिटी है वो बहुत बढ़ गई है।
आपकी हेल्थ की में देखें वहां पर इनइक्वालिटी है, फाइनेंशियल सर्विसेज है वहां पर इनइक्वालिटी है, आप अगर एजुकेशन में देखें वहां पर इनइक्वालिटी है, डिजिटल लेवल पर इवन अगर आप देखेंगे कि ज्यादा इंटरनेट यूज कर पाना, अच्छी क्वालिटी वाला इंटरनेट यूज कर पाना, अच्छी इलेक्ट्रिसिटी को यूज कर पाना, वो सारे के अंदर में भी हमें इनइक्वालिटी देखने को मिलती है। तो अगर पूछ लें आपसे इंडिया इनइक्वालिटी रिपोर्ट, ठीक है, किसके द्वारा, तो ऑक्सफैम इंडिया के द्वारा। नेक्स्ट है ग्लोबल क्राइम ट्रेंड्स, क्या है? ग्लोबल क्राइम ट्रेंड्स। तो याद रखिएगा ये इंटरपोल के द्वारा फर्स्ट टाइम रिलीज किया गया, जो डाटा देता है 195 कंट्रीज से जो उनके पास में डाटा निकला है तो उसको मैप करता है कि क्या क्या आने वाले समय पे इमर्जिंग थ्रेट हो सकते हैं। तो फर्स्ट है, प्लस में एक और चीज़ ये देखिए कि आ, इसलिए भी न्यूज़ में आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि इंटरपोल की क्या हुई थी, समिट भी भारत के अंदर में हुई थी, तो इसलिए क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है ग्लोबल वेज रिपोर्ट, कौन करेगा? आईएलओ, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, उसके द्वारा ये पब्लिश किया जाता है, जो अलग अलग कंट्रीज के अंदर में देखता है कि भाई वहां पर वेजेस इंक्रीज होने शुरू हुए या नहीं हुए, वहाँ की कंडीशंस इंप्रूव होनी शुरू हुई या नहीं हुई, कोविड के कारण में जो वेजेस का लॉस हुआ था वो ठीक होना शुरू हुआ या नहीं हुआ, ये सारी की सारी चीज़ें हैं। तो ग्लोबल वेजेस डिक्लाइन हुए क्या आप देखेंगे तो ये कह रहे हैं कि 2008 के बाद में पहली बार डिक्लाइन होते हुए नजर आए, ठीक है, लिविंग एक्सपेंसेस बढ़ रहे हैं, ये भी क्राइसिस हो रहा है, ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ें देखने। नेक्स्ट है रिन्यूएबल एनर्जी रिपोर्ट, किसके द्वारा रिलीज किया जाता है? इंटरनेशनल एनर्जी एसोसिएशन के द्वारा, कि रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी कैसी हो चुकी है, कितना और आगे जा सकते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें हैं। वर्ल्ड मलेरिया रिपोर्ट कौन रिलीज करता है? डब्ल्यू एच ओ। तो भारत के अंदर में 79% केसेस अगर साउथ ईस्ट एशिया के अंदर में देखा जाए तो 83% डेथ और 79% केसेस आपके सारे के सारे आपको कहाँ मिलेंगे? भारत के अंदर में मिलेंगे। तो मलेरिया किसके द्वारा होता है? आपके एनोफील्स मॉस्किटो के द्वारा होता है, फीमेल मॉस्किटो है ये, तो प्लीज़ नोट कर लीजिएगा। और अलग अलग जगह पर अलग अलग वहाँ पर नज़र आते हैं, क्या रखिएगा। सोशल हॉस्टिलिटीज़ इंडेक्स, मेरे को पता नहीं क्यों ऐसा लगता है ये आ सकता है, क्योंकि ये जब हिंदू न्यूज़पेपर में आया था ना तो बहुत ज़्यादा हंगामा मचा था इस चीज़ को लेकर। ये वॉशिंगटन में एक है प्यू रिसर्च सेंटर, उसने निकाला था कि किस किस देश के अंदर में सोशल हॉस्टिलिटीज ज़्यादा बढ़ गई हैं। सोशल हॉस्टिलिटीज का मतलब क्या? सोसाइटी के लेवल पर आपस में डिफरेंसेस प्लस में रिस्ट्रिक्शंस, एबिलिटी टू मूव, ये सब चीज़ों के ऊपर कितनी प्रकार के रिस्ट्रिक्शन है। तो इन्होंने कहा कि अगर देखा जाए तो mob violence, harassment, religious related, religion related, arm conflict, ऐसी कैसी कैसी हॉस्टिलिटीज बढ़ी हैं। तो इन्होंने भारत को फर्स्ट रैंकिंग दी थी कि भारत के अंदर में, आप मतलब ये सोचिए अफगानिस्तान से ज्यादा भारत के अंदर में हॉस्टिलिटीज इनके अकॉर्डिंग।
ठीक है। तो ये देखिएगा भारत की रैंक फर्स्ट दी इन्होंने कि act of religion hostility private individual के द्वारा, ऑर्गेनाइजेशन और ग्रुप के द्वारा। तो इनके हिसाब से भारत क्या है, टॉप है सोशल हॉस्टिलिटी के रिलेटेड। किससे रिलेटेड? रिलीजन से रिलेटेड, ठीक है। मतलब आप वो कह रहे हैं कि जो इजिप्ट है, सीरिया जैसा देश, सोमालिया, पाकिस्तान, वहां से रिलेटेड देश, ठीक है। तो अगर किसी का लोअर स्कोर है तो वो बेहतर परफॉर्म कर रहा है, किसी का स्कोर अगर ज़्यादा है तो खराब परफॉर्म कर रहा है, ऐसा उनका कहना है। तो मतलब इसी कारण से हंगामा मचा था बहुत ज़्यादा, तो ये न्यूज़ के अंदर में था, ठीक है। नेक्स्ट है लोसार फेस्टिवल। तो लोसार फेस्टिवल किसका नया साल है, कहाँ पर मनाया जाता है? लद्दाख और तिब्बत रीजन के अंदर में मनाया जाता है। पंद्रह दिन का फेस्टिवल होता है, ठीक है, याद रखिएगा। इस लोसार का मतलब न्यू ईयर होता है, इतना याद रखिएगा बस, ठीक है। नेक्स्ट है इक्की जात्रे। इक्की जात्रे कहाँ पर? केरला बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन जो है। तो इक्की जात्रे क्या है? इक्की जात्रे अगर देखा जाए तो आप वहां पर देखेंगे ट्राइबल, जहां पर क्या करते हैं, मतलब इसको हम राइस फेस्टिवल ही बोलते हैं, ये थोड़ा सा नोट करिएगा, राइस फेस्टिवल बोला जाता है इसको। अलग अलग प्रकार के इसमें क्या किया जाता है, राइस का कल्टीवेशन, राइस दिखाई जाती है, उगाई जाती है, इन सब चीज़ों के अंदर में। तो जो ट्राइबल एरिया है वहां पर 300 से ज़्यादा की वैरायटी, 300 से ज़्यादा की वैरायटी वाले राइस उगाए जाते हैं। कहाँ पर? वायनाड डिस्ट्रिक्ट के अंदर। ये मैंने खुद पढ़ाया था हिंदू न्यूज़पेपर में। तो इक्की जात्रे एक फेस्टिवल है जिसको हम क्या बोलते हैं, फेस्टिवल ऑफ राइस, जहां पर ट्राइबल बेल्ट के अंदर में एक केरला की ऑर्गेनाइजेशन वो क्या करती है, अलग अलग वैरायटी ऑफ क्या करती है, राइस सीड देती है, और जिसके कारण में वो क्या करते हैं, वहां पर इन राइस को उगाते हैं। इसका मेन मोटिव क्या है? मेन मोटिव ये है कि क्लाइमेट के अकॉर्डिंग, मान के चलिए हो सकता है कोई ऐसा एरिया जहां पर पानी कम बरसता हो, तो वहां पर भी कैसे हम चावल को उगा सकते हैं, क्योंकि चावल एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है किसका, थाली का, ठीक है। तो इक्की जात्रे क्या है, festival of rice in tribal area, कहां पर? केरल के अंदर। कहां पर? केरल के अंदर, ठीक है। चलें, हनुक्का फेस्टिवल, ये ज्यूइश फेस्टिवल है, और बस इतना याद रखिएगा, ठीक है। लाइट नूपी लाल डे न्यूज़ में है तो पढ़ लीजिएगा। तो मणिपुर के अंदर में, क्योंकि मणिपुर वैसे भी अभी क्लैश के कारण में न्यूज़ में है, तो मणिपुर के अंदर में जो कई सारी महिलाएं थी जो लड़ी थी किसके, ब्रिटिश राज के अगेंस्ट में, उनके सेक्रीफाइस को याद करते हुए क्या किया जाता है, नुपी लाल डे मनाया जाता है दिसंबर 12 को मणिपुर के द्वारा, ठीक है। मणिपुरी वुमेन ने 1939 की बात है, इसी दिन पे क्या किया था, आ, स्ट्रीट पर आ गई थी डिमांड करते हुए कि कंप्लीट स्टॉपेज होना चाहिए यहाँ से एक्सपोर्ट ऑफ राइस जो हो रहा है ब्रिटिश रूलर के द्वारा, और फेमाइन लाइक सिचुएशन आपने क्रिएट कर दी है, आप यहाँ के रिसोर्सेज को लूट कर लेकर जा रहे हो। तो 1939 के अंदर में ये हुआ था, ये प्रोटेस्ट हुआ था, ठीक है। और तो नुपीलाल का मतलब होता है वुमेन्स वॉर, तो नाइनटीन जीरो, नाइनटीन थर्टी नाइन के अंदर में हुआ था ये, तो इसीलिए नुपीलाल डे मनाया जाता बारह दिसंबर को। तो ये कब? नाइनटीन थर्टी नाइन का है, ठीक है। नेक्स्ट आप सभी जानते हैं चीता, चीता तो आपने रट लिया, चीता चीता सब करे, चीता डे याद करे ना कोई, तो याद रखिएगा इंटरनेशनल चीता डे किसको किस दिन मनाया जाता है? दिसंबर चार को मनाया जाता है। कहीं आप सभी के सभी पढ़ के चले जाओ, यहाँ से चीता आ गया, वहाँ से चीता आ गया, ऐसे हो गया वैसे हो गया, और गलती से पूछ ले आपसे इंटरनेशनल चीता डे कब मनाया जाता है, तो आप कहोगे सर ये तो पढ़ा ही नहीं, ये तो हमें पता ही नहीं, तब दिक्कत हो जाएगी। तो दिसंबर हमने कंप्लीट कर लिया, आपसे चार महीने रह गए हैं, उसको भी हम कल परसों नरसों तरसों कंप्लीट कर लेंगे। प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं पीआरटी लाइव कोड यूज़ करके। इसकी पीडीएफ मैं शाम तक आपके साथ शेयर कर दूंगा। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।